हेलो एवरीवन, सभी का स्वागत करता हूं मेरे इस YouTube channel Arvind Rajpurohit पर, जहां पे हम लोग डिस्कस कर रहे हैं पिछले पांच साल के क्वेश्चन पेपर्स। तो गाइज ये मेरा लेक्चर नंबर सिक्स है जो कि UPSC Prelims 2017 का पेपर डिस्कशन करने वाला है 51 टू 100 तक। तो गाइज इसके पहले मैंने ऑलरेडी पांच लेक्चर्स आपके ले लिए हैं, जिसमें लेक्चर वन में मैंने 2019 का पार्ट वन यानी पहले 50 क्वेश्चन जो है वो लिए थे, उसके बाद में पार्ट टू में नेक्स्ट 50 क्वेश्चंस लिए थे। 2018 भी ऐसे ही हमारा 50-50 क्वेश्चंस में हो चुका है। 2017 का पार्ट वन हमारा 50 क्वेश्चंस का ऑलरेडी कंप्लीट हो चुका है। तो गाइज इस सीरीज में हम लोग जो है वो 10 सेशंस में 50-50 क्वेश्चंस लेके 2019, 18, 17, 16 और 15, तो ये सारे के सारे जो हमारे क्वेश्चन पेपर्स हैं उनका डिस्कशन हम लोग कर रहे हैं। step by step मैं आपको बता रहा हूं कि मैंने UPSC Prelims 2019 में कैसे अ, 142 स्कोर किया था। ओके, तो ये मेरा विजन की से स्कोर निकाला हुआ है। अभी तक यूपीएससी का फाइनल ऑफिशियल स्कोर जो है वो आना है, बट ये मैंने अपना वर्स्ट स्कोर पकड़ा हुआ है। एक्चुअली बेस्ट स्कोर अगर मैं पकड़ूं तो ये और ऊपर जाता है, बट मैंने अपना वर्स्ट स्कोर पकड़ा हुआ है जो विजन की से मैंने निकाला हुआ है। तो गाइज इसमें मैं आप लोगों को अलग-अलग Tips दूंगा, Sources बता रहा हूं आपको, and no doubt Current News क्या-क्या थी, क्या Logic आप लोगों ने वहां पे यूज करना चाहिए था, ये सब हम लोग इस series में देख रहे हैं। गाइज सबके लिए कंपलसरी है कि आप लोग यहाँ पे प्लीज कमेंट जरूर कीजिएगा। अगर आप बिना कमेंट जा रहे हो तो फिर मुझे पता नहीं चलेगा आप कौन आए थे। तो it's better कि आप लोग है वो कुछ ना कुछ, चाहे छोटा सा ही thanks या स्माइल बना के क्यों ना चले जाओ, वो भी मुझे चलेगा, बट आप कमेंट करके जरूर जाइएगा। और गाइज आप लोग अगर मेरे साथ में सोशल मीडिया चैनल से जुड़ना चाहते हो आप लोग जुड़ सकते हो। इसमें से Telegram Channel अच्छे से याद रखो, ये अब मेरा है आई अरविंदा उसका हैंडल है, because इसके जितने भी मेरे स्लाइड्स है वो सारे स्लाइड्स आपको इस Telegram Channel पर ही मिलने वाले हैं। तो गाइज आगे बढ़ते हैं, जिसमें मैं आपको बताता हूं मेरे बारे में। तो मैं एच वी देसाई में एज अ जॉइंट डायरेक्टर काम कर रहा हूं। इसी के अलावा मैं अनअकैडमी और यूपीएससी गाइड जैसे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर भी सिखाता हूं। और गाइज हमारे अलग-अलग सब्जेक्ट्स में सिखाते रहता हूं। मेरा बीजीबी अगर क्वालिफिकेशन देखो तो बी आई टी हुआ है, L L B, M A in history, political science, UGC NET JRF clear हूं। इसी के अलावा मेरा एमबीए भी चल रहा है। मैंने अब तक गाइज पांच मेंस दिए हुए हैं, जिसमें से UPSC Prelims 2019 में मेरा 142 स्कोर था। तो पॉलिटिकल साइंस में 296 होने की वजह से, प्लस मैं मल्टीपल टाइम्स बहुत सारे बैचेस ले चुका हूं पॉलिटिकल साइंस के, तो, अ, मेरा जी एस टू भी काफी अच्छा है। और इसके वजह से एक बी आई टी कंप्लीट करने की वजह से मेरा साइंस एंड टेक्नोलॉजी भी अच्छा है। तो मैं ये सारे सब्जेक्ट जो सिखाता हूँ और आप लोगों को डेफिनेटली इन सब चीज सब्जेक्ट्स के बारे में कुछ ना कुछ गाइडेंस आपको मेरे यूट्यूब चैनल पर देते ही रहूंगा।
गाइज, लेक्चर में पूरी शुरुआत करने के पहले मैं आपको बता दूं, HV Desai competitive exam centre आप सबके लिए ऑनलाइन कॉम्प्रिहेंसिव बैच अभी तो यूपीएससी की हमने लॉन्च कर दी है जो आपकी थर्टीएथ ऑफ जून से शुरू होगी। इसी के अलावा एमपीएससी की भी हम लोगों ने कॉम्प्रिहेंसिव बैच लॉन्च कर दी है जो आपकी सिक्स्थ ऑफ जुलाई से लॉन्च होगी, और ये दोनों भी आपके ऑनलाइन बैचेस हैं। तो ये 2021 के लिए अगर आप में से कोई खुद आप या आपके कोई रिश्तेदार या फ्रेंड अगर ज्वाइन करना चाहते हैं और क्वालिटी मटेरियल चाहते हैं, आप डेफिनेटली हमें ज्वाइन कर सकते हो। ज्यादा जानकारी के लिए हमारे इस नंबर पे आप लोग कॉन्टैक्ट कीजिए। इसके अलावा मेरे खुद के पॉलिटिकल साइंस और करंट अफेयर्स के बैच भी, बैचेस भी जल्दी ही आने वाले हैं। तो गाइज, यूपीएससी क्लियर करना मतलब एक महाभारत का युद्ध है। एक 10 लाख लोग जो है वो जब यूपीएससी दे रहे हैं उसमें से सिर्फ 10,000 लोगों को मेंस में लेके आएंगे। इसका मतलब आपको 100 इन 1 बनना पड़ेगा। Okay, 1 in 100, I am sorry, 1 in 100 आपको बनना पड़ेगा। और इसके लिए आपको क्या लगने वाला है, इसके लिए आपको लगेगा यूपीएससी का सारा का सारा syllabus coverage. No doubt exam में आपको कामनेस लगेगी, आपको एप्लीकेशन ऑफ माइंड, लॉजिक, उसके बाद में आपको you know, अ, जितने भी आपके क्वेश्चंस वगैरह है तो वो सब आपको सॉल्व करना ही पड़ेगा आपके application of mind and logic के थ्रू ही। ओके, फिर आपको डिसिप्लिन एंड हैबिट भी लगेगा। एंड नो डाउट गाइस, जिन दो चीजों को मैं बहुत ज्यादा प्रेफरेंस देता हूं वो है आपके यूपीएससी के प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन पेपर्स एंड आपका मेंस के सिलेबस का एनालिसिस। ये दोनों भी आपको लगने वाला है। इनफैक्ट हम लोग आज के लेक्चर की शुरुआत ही मैं करूंगा कि प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस क्यों पढ़ना बहुत ज्यादा जरूरी है। ओके, एंड नो डाउट आप जितना हो सके उतना क्वेश्चंस को सॉल्व कीजिए, because the more you sweat in the practice the less you will be bleeding in the war. Okay, जैसा कि आप सबको पता है, मैं सारे के सारे यूपीएससी के क्वेश्चंस को चार टाइप में डिवाइड करता हूं, question type A, B, C and D, जिसमें से ए टाइप जो है उसमें आपको एक आंसर ही निकलता है और ऐसे क्वेश्चन आपने अटेम्प्ट करने चाहिए। जो आपके क्वेश्चन टाइप बी होते हैं उसमें आपके पास में दो ऑप्शंस होते हैं, ऐसे भी क्वेश्चंस को हर बार अटेम्प्ट करना चाहिए। तो ट्राई करो जितना हो सके 50-50 के ऑप्शन पे आप लोग आ जाओ और वहां पे आप लोग रिस्क पक्का लो। जब आपके पास में तीन ऑप्शन में जब आप कंफ्यूज हो, ऐसे सी टाइप के क्वेश्चंस में आप लोगों ने बेसिकली यहाँ पे थोड़ा सा डिपेंडिंग अपॉन कि तुम्हारा कितना अटेम्प्ट हो चुका है और कितना बाकी है, उसके हिसाब से आप जो है उसकी रिस्क लीजिए। ओके, और आपके जो राम जाने क्वेश्चन जैसे कि रशियन रूले के हैं जिसमें से चारों में से एक भी ऑप्शन नहीं आता है, उनको हो सके तो अवॉइड कीजिए। बट अगेन अगर बहुत कम आपका अटेम्प्ट हुआ है, जैसे अगर आप 60 के वगैरह रेंज में हो तो थोड़ा बहुत आपको लगाना होगा, क्योंकि ऐसे ही बाहर होगे वैसे ही बाहर होगे, तो प्लीज अच्छे से इन सब चीजों को ध्यान में रखिए। महाभारत का ये जो युद्ध है उसके लिए आपको अस्त्र लगेंगे। अस्त्र में सबसे पहला आपका अस्त्र है एलिमिनेशन मेथड, ये आपका ब्रह्मास्त्र है। एक्चुअली एलिमिनेशन मेथड जितना आपको यूपीएससी में you know कारगर साबित करवाएगा उतना कोई भी अस्त्र नहीं है। जब आपने पढ़ा है कि यहाँ पे प्लैनेट है तो आप लोग कॉमेट को उड़ा सकते हो। जब आपको पता है कि आप लोगों का यूरेनस जो बहुत ही दूर है, इसको आप लोग उड़ा सकते हो, और मार्स पृथ्वी के भी पीछे है तो अर्थ के सबसे पास में कैसे आएगा, तो राइट आंसर आप निकाल सकते हो, वो होगा आपका सी। तो ये एलिमिनेशन मेथड में जब तक चारों स्टेटमेंट आप पढ़ ना लो और सबको आप एलिमिनेट ना कर दो तब तक किसी भी आंसर पे मार्क नहीं करना है। ओके, बाकी जितने भी एक्सट्रीम्स है उनको अवॉइड करने की कोशिश कीजिए, क्योंकि यूपीएससी जानबूझ के ऐसे एक्सट्रीम्स डालते रहती है। आज के लेक्चर में हम लोग देखेंगे भी कि कैसे यूपीएससी ने बहुत सारे वर्ड जो है वो एक्सट्रीम डाले हुए हैं आपके। ओके, उसके बाद में आप लोग जो है वो हाइपरबोले या इररिलेवेंट लॉजिक्स को, ऑप्शंस को पहले एलिमिनेट कीजिए। जितना हो सके यूपीएससी का ब्रॉडर पर्सपेक्टिव को समझने की कोशिश कीजिए। एंड साइंस के क्वेश्चन में मोस्ट ऑफ द टाइम आपके ऑल ऑफ द अबव आंसर होते हैं, अनलेस वो आपके एक्सट्रीम में से वगैरह कुछ फॉल हो। तो इसके ऊपर के क्राइटेरियाज में से कहीं पे अगर वो फॉल होता हो तो आप लोग ऑब्वियसली उनसे बच सकते हो। ठीक है, तो ये गाइज आपके स्क्रीन पे आप लोग देख रहे हो, मैंने यूपीएससी की जो ऑफिशियल आंसर की है इसमें सेट डी के क्वेश्चंस हम लोगों ने डाले हुए हैं, तो वो आपको मैंने पूरा का पूरा दिया हुआ है, आप लोग यहाँ से वेरीफाई कर सकते हो। क्वेश्चन नंबर 51 से शुरुआत करते हैं, और वो शुरुआत करने के पहले ही मैं आपको बता दूं इसका आंसर जो है वो आपका है डी। लेकिन ये अगर आपने यूपीएससी का 1997 का क्वेश्चन पेपर अगर एनालाइज किया होता तो आपको पता चलता ये question as it is repeat हुआ है। हिस्ट्री रिपीट्स इटसेल्फ गाइस, इसलिए बता रहा हूं। एक्चुअली मैं सारे क्वेश्चंस नहीं देख पाया कि पूरे बुक में से छानते बैठूं, बट ऐसे कम से कम 2 से 3 क्वेश्चन मैं लेके आया हूं आज, जिसमें मैं आपको बताऊंगा 2017 में एज इट इज यूपीएससी जो है वो रिपीट करती है क्वेश्चन, इसलिए इंपॉर्टेंट बनता है प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस को अच्छे से करने का। तो नो डाउट 5 तो मैं आपके करवा दूंगा, बट आपको जो है वो 25 कर रहे हैं, तो 25 में से जो आपके जितने भी है वो आप लोग कहां से कर सकते हो, आपको दिशा पब्लिकेशन की जो बुक है जो मृणाल सर ने बनाई हुई है वो आप लोग ले सकते हो, या फिर अरिहंत पब्लिकेशन की भी एक बुक है जो 25 साल का क्वेश्चन पेपर का एनालिसिस करती है, वो भी आप लोग डेफिनेटली आप लोग ले सकते हो। तो इसका करेक्ट आंसर आपका बटलर कमेटी जो है वो आपका relation between the Indian state and paramount power बताता था। हर्टोग कमेटी जो है वो growth of British India education and its effect के बारे में बात कर रही थी। हंटर कमीशन आपका जालियनवाला बाग मैसेकर से रिलेटेड थी, एंड मुदिमन कमेटी जो है वो आपकी working of dyarchy as Montagu Chelmsford reform, तो इन सबसे रिलेटेड था। तो अगर आपने ये सो सॉल्व किया होता, अदरवाइज अगर आपने स्पेक्ट्रम अच्छे से पढ़ा है तो गाइज आप लोग जो है वो राइट आंसर लगा सकते थे इसका, वो था आपका डी कि बटलर कमेटी जो है वो आपकी improve, it was established to improve the relationship between the government of India and the Indian states. Okay, I suppose इतना सबको क्लियर हो गया होगा। आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 52 पे। क्वेश्चन नंबर 52 स्ट्रेट अवे आपके नॉर्मल करंट अफेयर्स में से पूछा हुआ है। उस टाइम के सारे करंट अफेयर्स के मैगजीन एज वेल एज आप लोगों के न्यूज़पेपर ने इसको कवर किया हुआ था। डोमेस्टिक कंटेंट रिक्वायरमेंट जो है वो आपका developing the solar power production in our country से रिलेटेड है। इनफैक्ट इंडिया यूएस का बहुत बड़ा ये इशू था और इसके लिए हम लोग उसको डब्ल्यूटीओ में लेके भी गए थे। तो एक्चुअली यूएस अपने को लेके गया था, उन्होंने बोला कि जो इंडिया ने डोमेस्टिक कंटेंट रिक्वायरमेंट जो सोलर सेल्स के लिए रखी हुई है वो डब्ल्यूटीओ के प्रिंसिपल्स के अगेंस्ट में जाती है। तो उस टाइम पे अपेलेट बॉडी ने, अपेलेट बॉडी वगैरह के पास लेके गए थे एंड नो डाउट वहां पे हम लोग केस हारे भी थे इनफैक्ट। ओके, तो ये आपका चर्चा में चल ही रहा था। आते हैं क्वेश्चन नंबर 53 पे। क्वेश्चन नंबर 53 थोड़ा सा political science and international relations वाले ऑप्शनल वालों के लिए काफी यूज, मतलब इजी था, बट बाकी ऑप्शनल के लिए या बाकी लोगों के लिए थोड़ा सा डिफिकल्ट था, बिकॉज उन लोग कभी भी न्यूक्लियर सिक्योरिटी समिट वगैरह नहीं पढ़ता है। तो पॉलिटिकल साइंस में एक्चुअली नॉन स्टेट एक्टर्स नाम का सब्जेक्ट पढ़ना पड़ता है। नॉन स्टेट एक्टर्स में आपके आते हैं टेररिस्ट, और टेररिस्ट को कंट्रोल करने के लिए हम लोगों ने एज इन यूएस एडमिनिस्ट्रेशन, खास करके ओबामा एडमिनिस्ट्रेशन ने एक पहल चालू शुरू की थी जिसका नाम है न्यूक्लियर सिक्योरिटी समिट, कि न्यूक्लियर वेपन जो है पाकिस्तान जैसे स्टेट से टेररिस्ट के हाथ में ना चले जाए, तो इसलिए इन्होंने जितने भी न्यूक्लियर जो आपके कंट्रीज हैं उनके साथ में ये समिट जो है वो ओबामा एडमिनिस्ट्रेशन शुरू करता है। तो यहाँ पे यूनाइटेड नेशन गलत है, यूनाइटेड स्टेट्स अगर होता तो मे बी इसका आंसर जो है वो राइट आपका हो जाता। तो ये आपका हो गया गलत। उसके बाद में आपका International Panel on Fissile Material is an organ of the International Atomic Energy Agency. Answer is no. Okay, it's an independent organ जो आपका इंडिपेंडेंटली एक 17 से 18 कंट्रीज का ग्रुपिंग से बना हुआ है, जो कि अगेन आपका यू नो न्यूक्लियर, uh, जो प्रोलिफरेशन हो रहा है उसको रोकने के लिए मेनली काम कर रहा है। तो इसका आंसर राइट बनता है आपका डी। और ये दोनों भी आपके अलग-अलग जो आर्टिकल्स है उसमें कवर्ड थे। न्यूक्लियर सिक्योरिटी समिट तो उस टाइम पे रिसेंट ही हुई थी आपकी मार्च 31 2016 को। और गाइज इसलिए मैं बोलता हूं 2 साल के करो, जिस इस साल में जिन जिन लोगों ने आपके जून 2016 से जून 2017 तक के लिए जिन्होंने करंट अफेयर्स किए होंगे उन लोगों की ये न्यूज पक्का से मिस हो गई होगी। इसलिए गाइज हो सके तो 2 साल के करंट अफेयर्स करके जाइए। और दूसरी आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, एक हिंदू का आर्टिकल था द रोड नॉट टेकन, जिसमें क्लियरली बताया था international panel on fissile material is an independent group of arms control and non proliferation expert from 17 countries. Okay, जो कि आपका क्या कर रहा है, highly enriched uranium and plutonium जो है उनके ऊपर जो थोड़ा बहुत ट्रैक रखने की कोशिश कर रहा है। So that was about the question number 53। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 54 पे। ये यूपीएससी का one of the bouncer question है, क्योंकि ये इन्होंने दो जगह से पूछा है। कौन-कौन सी है दो जगह? एक है आपका सीधा का सीधा पीएफआरडीए का आपका वेबसाइट, और दूसरा इन्होंने जो जहां से पूछा है वो है आपका इंडिया ईयर बुक। तो ये सब जो इंफॉर्मेशन है वो इंडिया ईयर बुक में इन लोगों ने दी हुई थी। तो इसका मतलब ये है कि आप पूरी इंडिया ईयर बुक पढ़ लें, आंसर इज नो। पहले ही आपके स्टैंडर्ड बुक कवर नहीं होते, इंडिया ईयर बुक कहाँ कवर करोगे? इंडिया ईयर बुक से कुछ सिलेक्टेड चैप्टर्स ही आपने कवर करने चाहिए। इसके प्रीवियस लेक्चर्स में मैंने आपको बताया था, एक जो है वो आपके एकदम एंड का जो चैप्टर है स्टेट्स रिलेटेड, तो उनको जरा सा स्टेट्स एंड यूटीज जो है उनको अच्छे से कवर कर लीजिए। उसके बाद में अगर आपको कोई चैप्टर कवर करना ही है तो वो मैं आपको, आपको बताऊंगा कि कौन सा करना है करके। ओके, तो 54 का राइट आंसर जो है वो है आपका सी।
Because India year book ने 2017 के बताया हुआ था कि आपका a central government employee excluding those armed forces joining the services on after 2004, उसके लिए वो ज्वाइन कर सकता है आपका नेशनल पेंशन स्कीम। इंक्लूडिंग नहीं है यहाँ पे, एक्सक्लूडिंग था। तो आप देख सकते हो कितना फैक्ट बेस्ड ये आपका क्वेश्चन बना हुआ है। Resident Indian only can join it, answer is no. यहाँ पे क्लियरली दिया हुआ है can NRI open the NPS account, answer is yes. और एज रिक्वायरमेंट जो है वो 18 टू 60 ईयर्स की है, यहाँ पे दिया हुआ है 20 टू 55। तो ये दोनों भी ऑप्शन गलत होते हैं, एक ही आंसर बचता है, वो है आपका सी। आते हैं क्वेश्चन नंबर 55 पे। क्वेश्चन नंबर 55, अब इसमें मैं आपको बता रहा था कि इंडिया ईयर बुक का फर्स्ट चैप्टर पढ़ना बहुत ज्यादा जरूरी है, land and the people. Again आप लोग अगर 2016 एंड 15 के क्वेश्चन पेपर्स देखोगे उसमें यूपीएससी ने ब्रह्मपुत्रा रिवर और उसके ट्रिब्यूटरीज के बारे में पूछा हुआ है। उसमें ही अगेन फर्स्ट चैप्टर में ही दिया हुआ है कि क्या दिया है, Brahmaputra in India are Subansiri, Brahmaputra के principal tributaries are Subansiri, Jia Bharali, Dhansiri and उसके बाद में पुथीमरी एंड पगलदिया एंड उसके बाद में मानस है। फिर the Brahmaputra in Bangladesh is fed by the Teesta etcetera. Okay, finally it falls into the Ganga. इसका मीनिंग क्या है कि आपका तीस्ता रिवर जो है वो ब्रह्मपुत्रा रिवर जो आएगी, गंगा एंड ब्रह्मपुत्रा जो जुड़ेंगे तो उसमें से तीस्ता रिवर ब्रह्मपुत्रा में आपकी आने वाली है। ओके, अब हम लोग क्वेश्चंस पे आते हैं। तो क्वेश्चन आपसे क्या पूछ रहा है, क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि आपके सोर्स ऑफ रिवर तीस्ता और ब्रह्मपुत्र का सेम है क्या? आंसर इज नो, बिकॉज मैंने इवन प्रीवियस लेक्चर में 2019 का जब मैंने पेपर डिस्कस किया था उसमें मैंने बताया था तीस्ता रिवर आपकी जेमू ग्लेशियर से ओरिजिनेट होती है। इसका मतलब क्या है कि आपका और आपका ब्रह्मपुत्रा जो है वो आपका कैलाश मानसरोवर से आपका ओरिजिनेट होता है। इसका मतलब फर्स्ट स्टेटमेंट गया, फर्स्ट स्टेटमेंट जाता ही ए गया, आपका डी गया, आपके पास में बचते हैं दो ऑप्शंस, बी या फिर सी। अब बी और सी में से भी अगर आप लोग चूज करने की कोशिश करो तो आपको पता होना चाहिए कि river Teesta flows into Bay of Bengal on border of India and Brahmaputra Bangladesh. Answer is no. In fact वो क्या होता है, वो आपके ब्रह्मपुत्रा रिवर में मिल जाती है और वो कहीं पे भी आपके बॉर्डर में वगैरह नहीं आती है। ओके, तो इसके लिए आप लोगों का थर्ड भी गलत होता है। अब अगर सेकंड आपको पता था नहीं था वो ऑटोमेटिकली करेक्ट हो ही जाता है। ओके, तो इसका राइट आंसर आता है आपका 2 ओनली। आते हैं क्वेश्चन नंबर 56 पे। क्वेश्चन नंबर 56 आपका जीका वायरस से रिलेटेड है। जीका वायरस उस टाइम पे गाइस बहुत ही ज्यादा आपका चर्चा में चल रहा था। तो जिन जिन लोगों ने अगेन उस टाइम के करंट अफेयर्स ठीक से पढ़े थे या करंट अफेयर्स के मैगजीन्स कवर किए हुए थे, उनको पता था कि ये जो है वो आपका जो एडिस वाला जो मॉस्किटो है उसी से आपका ट्रांसमिट होता है, जो डेंगू के लिए रिस्पॉन्सिबल है। ओके, उसके अलावा थोड़ा सा अगर आप लॉजिक लगाओ कि वायरस है, एचआईवी भी वायरस है, तो अगर वो सेक्सुअली ट्रांसमिट हो सकता है तो आपका जीका वायरस भी हो सकता है। अगेन ऐसे आप अगर आप लॉजिक लगा के इसका आंसर बोथ करेक्ट लगाओ तो वेल एंड गुड, अदरवाइज आप लोगों को थोड़ा सा जीका वायरस के बारे में पढ़ लेना चाहिए था, जो आपके इंडियन एक्सप्रेस के एक्सप्लेन्ड पेजेस में अच्छे से दिया हुआ है, जहां पे क्लियरली लिखा हुआ है कि can Zika virus be transmitted sexual contact, answer is yes. Okay, and इसमें जीका वायरस की वजह से माइक्रोसिफेली होता था, मतलब क्या कि एक अगर नॉर्मल बेबी का इतना बड़ा ब्रेन होता है तो एक जीका वायरस से अफेक्टेड बेबी का छोटा ही ब्रेन आपका डेवलप होने वाला है, तो इसी के लिए इसको बोलते हैं माइक्रोसिफेली। ओके, तो ये आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे माइक्रोसिफेली की प्रॉब्लम जो है वो आपका होता है। फिर आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर 57 पे, और क्वेश्चन नंबर 57 है आपका ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड से रिलेटेड क्वेश्चन। तो गाइज आपको बता देना चाहता हूँ जितने भी इंडिया के स्टैंडर्ड्स हैं उनको थोड़ा सा अच्छे से आप लोग जो है वो कवर करके रख लीजिए। आपको मेरी ये वाली स्लाइड जो है आई अरविंदा Telegram Channel पर मिल जाएगी, आप लोग प्लीज इसको फॉलो कीजिए अगर आपको ये स्लाइड चाहिए तो। मैंने इसमें इन डिटेल में सारे के सारे आपके जितने भी, अ, you know standard marks है वो सारे बताए हुए हैं। तो चलो पहले इसके बारे में डिस्कस करते हैं और उसके बाद में आगे काम करते हैं। तो Agmark is quality certification mark issued by the Food and Agriculture Organisation, answer is no. आपका इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन क्यों आपका एगमार्क वगैरह इशू करते बैठेगा, सोचो ना कितना बड़ा प्रॉब्लम होगा वो। तो ये तो आपका गया। फिर the standard mark of Bureau of Indian Standard is mandatory for automotive tyres and tubes. तो गाइज आज हो सके तो घर पे आपके जाके चेक कीजिएगा टायर एंड ट्यूब पे आपका आईएसआई का मार्क है या नहीं है। तो ये आपका स्टैंडर्ड मार्क मतलब वो आईएसआई की बात कर रहा है, तो बीआईएस का मार्क उस पर लगना जरूरी है क्या? आंसर इज यस। इसके लिए इसका आंसर आता है करेक्ट, वो है ए। तो गाइज आपका आगे से कभी भी ऐसे मार्क्स जो है वो गलत ना हो, इसलिए मैं सारे के सारे आपके लिए मार्क्स जो है उसका स्लाइड्स बना के लेके आया हूँ। तो मेजर जो है वो आपके पास में बीआईएस हॉलमार्क, एगमार्क, उसके बाद में आपका ISI mark and FPO mark है। तो आपका बीआईएस बीआईएस हॉलमार्क जो है वो आपका gold as well as silver के लिए है, जो आपका 2000 एंड 2005 रिस्पेक्टिवली शुरू हुआ था। तो 24 कैरेट का गोल्ड तो देखो लिक्विड गोल्ड होगा क्योंकि इसमें कोई भी मिक्सचर नहीं होगा, तो उसका तो लेने का कोई पॉइंट ही नहीं बनेगा। तो जो आपका 23 कैरेट का जो गोल्ड होगा ना, उस पर आपको 958 ऐसा नंबर लिखा हुआ मिलेगा। 916 का मीनिंग है ये गोल्ड जो है वो आपका है 22 कैरेट्स का, 21 कैरेट के इधर आई एट सेवेंटी फाइव वगैरह लिखा होगा। तो ऐसे आपके 7 टाइप के आपके गोल्ड के स्टैंडर्ड्स है जो आपकी ज्वेलरी में लिखना कंपलसरी है। तो अगर ये कोई कंगन है तो उस पर आप लोग देख सकते हो बीआईएस का लोगो रहेगा, उसके ऊपर प्योरिटी ऑफ गोल्ड रहेगा, उसमें जो एसेइंग सेंटर है उसने उसका मार्क रहेगा, ज्वेलरी आइडेंटिफिकेशन मार्क की किसने ये बेचा है उसका मार्क रहेगा, and no doubt year of hallmarking ये रहेगा। ओके, तो आप यहाँ पे देख सकते हो ये आपका बीआईएस का मार्क है, ये आपका 916 मतलब आपको पता है ये जो है वो 22 कैरेट का कंगन है, एंड उसके बाद में आपका ये जो ज्वेलर है उसका मार्क आपका लगा हुआ है, एंड आपका ईयर ऑफ हॉलमार्किंग लगा हुआ है। ओके, तो ये है आपका बीआईएस हॉलमार्क के बारे में इंफॉर्मेशन। ऐसे ही आपका एग मार्क भी है, और एग मार्क आपका agriculture produce grading and marketing act 1937 जिसको 1986 में अमेंड किया था, उसके अंडर में 1937 से ही शुरू किया हुआ है। तो एग्रीकल्चर का जो प्रोडक्ट है उसका क्वालिटी कैसा है, उसका स्टैंडर्ड कैसा है, उसका ग्रेडिंग करने के बाद में इन लोगों को जो है वो एगमार्क अलग-अलग जो है वो दिया जाता है। तो जितने भी आपके अलग-अलग 213 आपके एग्रीकल्चर के कमोडिटीज जो है तो उन सब के लिए ये एगमार्क जो है वो दिया जाता है, जो कि अगेन आपकी सेंट्रल एगमार्क लैब नागपुर जो है वो आपको इश्यू करती है। नो डाउट आपके इसके अलावा 11 अदर नोडल सिटीज में भी आपके ऐसे एगमार्क इशूइंग अथॉरिटीज आपके हैं। Okay, Agmark and F double S I के बीच में क्या डिफरेंस है वो मैंने आपको इस स्लाइड में दिया, आप लोग अपने घर पे थोड़ा सा इसको अच्छे से कवर कर लीजिएगा। आते हैं अब हम लोग नेक्स्ट मार्क पे, वो है आपका आईएसआई मार्क। आपने ये आईएसआई मार्क आपके इलेक्ट्रिकल मोटर पे या फिर आपके गीजर पे या आपके प्रेस्टीज के कुकर पे भी देखा होगा। इसका मतलब क्या है कि आपका आईएसआई मार्क जो है वो अगेन बीआईएस जो है वो इशू करता है 1955 से, जो कि आपके electronic as well as industrial items के लिए इशू किया जाता है और ये कंपलसरी है सारे के सारे इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स के लिए। नेक्स्ट मार्क जो है वो है आपका एफपीओ मार्क। एफपीओ का मार्क का जो आपका दिया जाता है वो आपका दिया जाता है प्रोसेस्ड फूड प्रोडक्ट्स के लिए। तो आप देख रहे हो यहाँ पे ये आपका मिक्स्ड पिकल है, यहाँ पे आपका इस साइड में आप लोग देख सकते हो एफपीओ का मार्क इश्यू किया हुआ है, यहाँ पे भी एफपीओ का मार्क जो है वो इश्यू किया हुआ है। इसका मतलब है सिंपल है कि भैया एक फ्रूट प्रोडक्ट जो है उसको प्रोसेस किया हुआ है, इतना आप लोग जो है अच्छे से समझ के लो। और ये आपका 1955 में शुरू किया गया था, लेकिन, लेकिन गाइज ये food safety and standard act 2006 के अंडर में अब जो है वो ऑपरेट हो रहा है। सो 1955 by the law of the fruit, fruit product order, तो ये नाम ही है इसका एफपीओ मतलब fruit product order, after which the mark is named, but the mark itself got the mandatory status only after the Food Safety and Standard Act 2006. तो इसको अगेन दिमाग में बनाए रखिएगा। बाकी ये fruit jam, crushes, squashes, pickles, इन सब पे लगाना बहुत ज्यादा कंपलसरी है। इको मार्क जो है वो ऐसे जगह पे लगाया जाता है जो आपके इको फ्रेंडली प्रोडक्ट होंगे। ओके, जैसे आपके 16 प्रोडक्ट्स हैं उनके लिए आप लोग ये इको मार्क जो है वो इशू कर सकते हो, जिसमें से लेदर, लुब्रिकेटिंग ऑयल्स में भी जो जो आपके इको फ्रेंडली प्रोडक्ट्स है उन सब के लिए अगेन बीआईएस जो है वो इशू करता है इको मार्क और वो लग सकता है। अब मेरे अनअकैडमी पे कुछ लेक्चर्स हैं जिसमें से लेक्चर नंबर आपको बता दूं 20, तो अगर हो सके तो ये लेक्चर नंबर 20 को आप लोग कवर कर लीजिएगा, जिसमें आपको ये दोनों सर्टिफिकेशन जो है ऑर्गेनिक प्रोडक्ट का वो मैंने एकदम बहुत अच्छे से सिखाया हुआ है, आप लोग वहां पे देखिए। अभी यहाँ से बताने के लिए सीधा बता देता हूँ, एनपीओपी जो है वो आपका ऑर्गेनिक, ऐसे इंडिया ऑर्गेनिक का आपका प्रोडक्ट जो है वो मार्क आपका लगता है और इसको इशू करता है वो है आपकी ministry of commerce and industries. Okay, and APEDA इसकी इंप्लीमेंटिंग बॉडी है, जिसपे यूपीएससी ऑलरेडी क्वेश्चन पूछ चुकी है 2019 में, हम लोगों ने ऑलरेडी कवर कर लिया इसको। और दूसरा है आपका participatory guarantee system of India, ये आपका इशू होता है या इसको इंप्लीमेंट जो कर रहा है वो है ministry of agriculture and farmers welfare. तो आपको ऐसे पीजीएस इंडिया ऑर्गेनिक का सर्टिफिकेट मिलता है।
आते हैं नेक्स्ट चीज पे जो कि अगेन आपसे पूछ सकते हैं, वो है अब क्योंकि ये पूरा का पूरा आपका मेथड जो है इसको अब ऑनलाइन कर दिया गया है। इनफैक्ट अगर आप भी आजकल अगर पीयूसी लेने जाते हो तो आपको पहले जो एक छोटी सी रिसिप्ट पे जो दिया जाता था वैसा अभी देना बंद कर दिया। ये नेक्स्ट प्रोडक्ट है जिसको आपको you know certificate लेने की जरूरत है, वो है आपका पोल्यूशन अंडर कंट्रोल सर्टिफिकेट। अब ये पोल्यूशन अंडर कंट्रोल सर्टिफिकेट में आपका serial number, licence plate number, date of testing, expiry, आपके you know number plate का फोटो वोटो सब कुछ आपका इशू किया जाता है, कब से कब तक चलेगा, तो ये सब आपको पता होना चाहिए। एक चीज सिंपल याद रखिए, जब भी आपकी न्यू व्हीकल आप परचेस करोगे तो एक साल के लिए वैलिड होगा और उसके बाद में हर छह महीने के बाद में आपको पीयूसी का सर्टिफिकेट जो है वो लेना कंपलसरी है। So that was about all the certification and I hope you, you would have enjoyed this. आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 58 पे, जो है आपका नेशनल एग्रीकल्चर मार्केट से रिलेटेड। ओके, तो ये ऑलरेडी मैंने सिखाया हुआ है अपने लेक्चर नंबर you know 20 में अनअकैडमी पर, तो आप लोग जाके स्पेशल क्लास लेक्चर नंबर 20 को देख लीजिएगा। It's a pan India electronic trading portal for agriculture commodities. Answer is yes, इतना आप सबको पता है। It provides farmers access to the nationwide market with prices commensurate to the quality of their products. Answer is again yes. Okay, तो ये आपका इसका राइट आंसर बनता है सी। ओके, ये हम लोगों ने इन डिटेल में यहाँ पे देखा हुआ है। अगेन बता दूं, I think lecture special class number 17 में इसको हम लोगों ने अच्छे से कवर किया हुआ है। तो गाइस जिन लोगों को नहीं पता उनको बता दूं, अनअकैडमी पे स्पेशल क्लासेस जो होते हैं वो सबके लिए फ्री होते हैं और आप लोग सिर्फ लॉग इन करके Arvind Singh Rajpurohit इतना अगर आप ढूंढोगे तो आपको मेरे सारे के सारे फ्री क्लासेस जो वो दिख जाएंगे और आप वहां पे देख सकते हो। तो ये ई नाम हम लोगों ने कवर किया था, उसके फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस, क्या उसका कैसे आपकी प्रोसेस जो है वो फ्लो होती है, ये सब हम लोगों ने उधर कवर किया हुआ है। एंड नो डाउट उसका आपको पोर्टल वगैरह भी मैंने दिखाया है और उसको मैनेजिंग अथॉरिटी जो आपकी है एस एफ ए सी। तो इसमें भी कभी ना कभी कोई क्वेश्चन ना आ जाए, इसलिए मैंने ये वाली स्लाइड भी दी है, आप लोग इसको ढंग से पढ़ लेना। आते हैं क्वेश्चन नंबर 59 पे, वो है आपका national intellectual property rights policy. तो पॉलिसीज पे यूपीएससी हर बार क्वेश्चन पूछती है। 2016 में आपकी नई पॉलिसी जो वो रिलीज हुई थी और 2017 के क्वेश्चन पेपर में पूछ भी लिया। तो अब इट रीइटरेट्स, अब देखो अगर आपको थोड़ा बहुत भी आइडिया है, अगर आप लोगों ने थोड़ा बहुत भी अगर you know W T O वगैरह पढ़ के रखा है तो आपको पता होगा कि क्या चीजें आपकी मैटर करने वाली है। तो it reiterates India's commitment to Doha development agenda and the TRIPS agreement. Answer is yes, आप इसके बाहर वैसे भी नहीं जाने वाले हो। And department of industrial policy and promotion is the nodal agency for regulating the industrial intellectual property rights in India. Answer is yes. और इसके लिए आपके दोनों भी स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट बन जाते हैं। बाकी आप लोग यहाँ पे देख सकते हो न्यू आईपीआर पॉलिसी आपकी रिलीज हुई थी जो कि हिंदू ने अच्छे से कवर की थी मई 13 2016।
में ही। ओके, तो गाइज इसको अच्छे से याद में रखिएगा और नो डाउट मैंने आप लोगों के लिए यहाँ पे पॉलिसी भी डाल के रखी हुई है, आप लोग इसको अच्छे से पढ़ लेना। इसका मेन जो क्लैरियन कॉल है वो है क्रिएटिव इंडिया, इनोवेटिव इंडिया, उसके अंडर में मल्टीपल चीजें इन लोग जो है वो इंप्लीमेंट कर रहे हैं। तो आप लोग देख सकते हो आपका डीआईपीपी इसको इंप्लीमेंट कर रहा है, सीपैम इसके लिए मेन आपकी अथॉरिटी रहने वाली है एंड नो डाउट ये ट्रिप्स को भी फॉलो करता है। आते हैं क्वेश्चन नंबर 60 पे। क्वेश्चन नंबर 60 अगेन आप लोगों ने अगर थोड़ा बहुत शंकर इसको अच्छे से किया है तो शंकर ही भगवान ने, हम लोगों ने देख लिया था घड़ियाल के बारे में ऑलरेडी। तो घड़ियाल जो है वो आपका ऑलरेडी क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, क्रिटिकली एंडेंजर्ड है तो उसको शेड्यूल 1 में रखेंगे क्या? Answer is yes. तो according to the wild life protection act of 1972 which of the following animals can not be hunted by any person except under the provisions provided by the law? Answer is all. Okay, ये सबको हम लोग जो है वो एनी हाउ प्रोटेक्शन आपके दे ही रहे हैं, ये आपके शंकर इसमें अच्छे से कवर किया हुआ है, आप लोग प्लीज शंकर इसको अच्छे से कवर कर लो। आते हैं क्वेश्चन नंबर 61 पे। क्वेश्चन नंबर 61 है आपका फंडामेंटल ड्यूटी से रिलेटेड। तो क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है which of the following are true about the fundamental duties of the Indian citizen. A legislative process has been provided to enforce these duties. तो आंसर इज नो, कहीं पे भी कोई भी लेजिस्लेटिव प्रोसीजर नहीं है। फिर they are correlative to the legal legal duties, answer is again no. इस पे बहुत लोगों की मारामारी हुई, लेकिन फाइनली आंसर यूपीएससी ने बोला कि भैया इसका राइट आंसर जो है वो डी है, नीदर इसका राइट आंसर होगा। आते हैं क्वेश्चन नंबर 62 पे। अब क्वेश्चन नंबर 62 का सोर्स आप मेरे से पूछो, जिसमें आपका राधाकांत देव एंड गजुलू लक्ष्मी नारासु चेट्टी एंड सुरेंद्रनाथ बनर्जी। तो गाइज सुरेंद्रनाथ बनर्जी का तो आप सबने पढ़ा होगा क्लियरली कि सुरेंद्रनाथ बनर्जी जो है उन्होंने इंडिया आपकी ये इंडियन एसोसिएशन फॉर्म की थी। तो तीन तो आपका करेक्ट होता है, इतना तो आप लोग स्पेक्ट्रम में पढ़ते ही हो। बाकी आप लोग यहाँ पे देख सकते हो कि तमिलनाडु की बुक ने एकदम क्लियरली बताया हुआ है। ओके, इसलिए ध्यान रखो, मैं तमिलनाडु की बुक पे बहुत ज्यादा फोकस कर रहा हूँ। तमिलनाडु बोर्ड की बुक पढ़िए, ट्वेल्थ स्टैंडर्ड की ये बुक है जिसमें बताया हुआ है दो चीजों के बारे में। एक तो मद्रास महाजन सभा अलग है और मद्रास नेटिव एसोसिएशन अलग है। मद्रास नेटिव एसोसिएशन जो है वो 1852 में स्टार्ट हुई और लक्ष्-, लक्ष्मी नारसू चेट्टी जो है वो उसके फाउंडर थे। ओके, बट मद्रास महाजन सभा जो है वो आपके P Rangaiah Naidu and P Ananda Charlu वो उसके मेंबर थे जिन्होंने इस्टेब्लिश किया था। तो देखो अब जब आप एग्जाम के प्रेशर में हो ना तो भूल जाओगे कि भैया मद्रास महाजन सभा ही था या मद्रास नेटिव एसोसिएशन था। सेकंड आपका गलत हुआ, जैसे ही सेकंड गलत हुआ आपके पास में ऑप्शन बचते हैं दो, ए या फिर आपका बी।
अब राधाकांत देव जो है वो first president of British Indian Association थे क्या? तो यहाँ पे अब थोड़ा सा आपको पता होना चाहिए कि इसका आंसर जो है वो करेक्ट आएगा आपका ए। ओके, तो इसमें कहीं तो, uh, I am unable to see, but again आपका वो राधाकांत देव का भी कवर किया हुआ है कि वो ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन के फर्स्ट आपके प्रेसिडेंट थे करके। तो अब इसमें अगर हुआ भी तो आप 50-50 यहाँ पे कंफ्यूज हो जाओगे, बट इसका आंसर ऐसे आपका लगता है। इसलिए guys Tamil Nadu board and spectrum अच्छे से कवर कीजिए। आते हैं क्वेश्चन नंबर 63 पे। क्वेश्चन नंबर 63 आपका पूछता है प्रीएम्बल के बारे में। आपने प्रीएम्बल पढ़ा है? प्रीएम्बल पढ़ा होगा तो उसमें देख लो कहीं पे भी आपका लिखा है क्या इकोनॉमिक लिबर्टी आपको मिलेगी करके। आप अगर लिबर्टी की बात कर रहे हो, क्या मिल रहा है आपको? आपको thought, expression, belief, faith and worship आपका इसका लिबर्टी है। जस्टिस आपका social and economic and political है। मतलब देखो इधर से ही पूछ लिया, ये तो किसी का गलत नहीं होना चाहिए, ये तो राइट ही होना चाहिए। आते हैं क्वेश्चन नंबर 64 पे। क्वेश्चन नंबर 64 आपका क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया से पूछा हुआ है। अगर आप पूछो कहाँ से क्वेश्चन पूछा है, मैं बोलूंगा थोड़ा सा न्यूज में चल रहा था, क्योंकि, क्योंकि उस टाइम पे स्वच्छ भारत मिशन जो है वो न्यूज में चल रहा था। और स्वच्छ भारत मिशन आप एक्चुअली स्वच्छ हुए हो या नहीं हुए हो, ये आपका क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया जो है वो डिसाइड करने वाला था। तो क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया अगर डिसाइड करने वाला है तो थोड़ा बहुत उस पर क्वेश्चन यूपीएससी पूछेगी ही। तो अब इसमें आपके दोनों भी स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट है, that is quality council of India was set up jointly by the government and the Indian industries, answer is yes. And chairman जो है क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया का प्राइम मिनिस्टर अपॉइंट करता है, okay, on recommendation of the industry to the government. तो आंसर दोनों भी करेक्ट है। आप लोग यहाँ पे क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया के बारे में पढ़ सकते हो। तो उनके वेबसाइट पे क्लियरली लिखा हुआ है quality council of India was set up jointly, answer is yes. And बाकी chairman of quality council is appointed by the prime minister on recommendation. तो एज इट इज आपके वेबसाइट से जो है वो क्वेश्चन सीधा का सीधा उठाया हुआ है। ओके, बाकी मैंने अपने लेक्चर्स में ये सिखाया हुआ है अच्छे से, तो आप लोग मेरे लेक्चर्स देख सकते हो, जो भी मेरे लेक्चर्स करंट अफेयर्स के फॉलो करते हैं वो। आते हैं क्वेश्चन नंबर 65 पे। क्वेश्चन नंबर 65 है आपका स्मॉल फाइनेंस बैंक से रिलेटेड क्वेश्चन। तो गाइज इसके लिए मैंने आपको ऑलरेडी बोला हुआ है, मेरे दो लेक्चर्स हैं जो आपके बैंकिंग रिलेटेड है और नो डाउट तीसरा लेक्चर मेरा एनबीएफसी रिलेटेड है, तो आप लोग प्लीज इसी यूट्यूब चैनल पे अच्छे से उसको देख लीजिएगा। लेक्चर नंबर 23 एंड लेक्चर नंबर 24, जिसमें मैंने बैंकिंग इश्यूज पूरे के पूरे अच्छे से एकदम कवर किए हुए हैं। ओके, आपके अगर बैंक्स, अगर मैं आपको एश्योर मतलब श्योरिटी देता हूं कि आप लोगों को ये लेक्चर अमेजिंग लगने वाले हैं और आपका बैंकिंग के इसके बारे में जो कुछ पहले ओपिनियन हुआ करता था ना डिफिकल्ट वाला, वो एकदम पूरा क्लियर हो जाने वाला, आपको एकदम इजी मजा आने वाला। तो इसलिए ये मेरे इसी चैनल पे Arvind Rajpurohit पे आपको मिल जाएंगे, प्लीज ये लेक्चर्स देख लीजिए। ओके, स्मॉल फाइनेंस बैंक मैंने बहुत डिटेल में वहां पे कवर किया हुआ है, तो वहां पे मैंने बताया हुआ है कि आपका फर्स्ट एंड सेकंड स्टेटमेंट जो है वो आपका राइट है, थर्ड स्टेटमेंट आपका रॉन्ग है, क्योंकि यंग एंटरप्रेन्योर्स को प्रमोट करना वगैरह इनका कहीं पे भी कोई भी एम नहीं था, इसके लिए राइट आंसर इसका बनता है ए। आते हैं क्वेश्चन नंबर 66 पे। क्वेश्चन नंबर 60, तो ये यहाँ पे स्मॉल फाइनेंस बैंक के बारे में मैंने इन्फॉर्मेशन भी आपको दे दी है, आप लोग प्लीज इसको पढ़ लीजिएगा। आते हैं क्वेश्चन नंबर 66 पे।
और ये क्वेश्चन नंबर 66 अब देखो, ये आपके वाइस प्रेसिडेंट, उस टाइम पे वाइस प्रेसिडेंट नहीं, उस टाइम पे आपके जो हुप्पा मतलब ministry of urban affairs, ministry of housing and urban affairs, okay, तो ये जो आपकी मिनिस्ट्री थी, तो उसके जो मिनिस्टर वेंकैया नायडू थे, उन्होंने ये वाली मीटिंग जो है वो अटेंड की थी, Asia Pacific ministerial conference on housing and urban development, और उस पे यूपीएससी ने अब क्वेश्चन पूछ लिया। और इसमें देखो कितने फैक्ट में इन लोग घुसे हैं, ओके, मतलब ये क्वेश्चन तो सुसाइडल क्वेश्चन था, सिंपल बता रहा हूं आपको, सुसाइडल क्वेश्चन है। इसमें ना तो इन्होंने यहाँ पे गलती की है, ना ही इन्होंने यहाँ गलती की है, ना ही इन्होंने यहाँ गलती की है। इन्होंने गलती की है थीम पे, इन्होंने गलती की है थीम पे। तो अब सोचो, यूजुअली हम लोग जो ऐसा मानते थे ना यूपीएससी यार ये थीम वीम पे नहीं जाती होगी, तो आप लोग क्लियरली देखो यहाँ पे थीम आपसे पूछा है emerging urban forms of policy response and governance structure, इन्होंने इसमें ही गलती की है। आप लोग क्लियरली देख सकते हो एशिया पैसिफिक मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस जो है आपका 2006 में न्यू दिल्ली में हुआ था, मतलब इंडिया में हुआ था। अब इसमें इनका देखो, इसका थीम क्या था, a vision for sustainable urbanisation in the Asia Pacific 2020। मतलब आपकी गलती इन्होंने कहाँ करवाई, वो आपके थीम में करवाई, इसलिए फर्स्ट आपका गलत होता है। India host all the annual meeting, तो पहली बात तो ये एनुअल नहीं है, ये आपका बाय एनुअल जो है वो मीटिंग इसकी चलता है, ओके। तो ministerial conference in the partnership with the ADB, APEC, तो ये सब गलत ही हो गया और इसके लिए इसका राइट आंसर आता है वो है आपका डी, ओके। और ये आपका ऑलरेडी इंडिया ईयर बुक ने कवर किया हुआ था। और इसी के अलावा आपके international conference on housing and, uh, ये वाला आपका बिजनेस स्टैंडर्ड ने भी इसको कवर किया हुआ था। लेकिन अब ये सब कवर करना मुश्किल होता है, आप लोग प्लीज इसके पीछे मत पड़िए ज्यादा, ठीक है। आते हैं क्वेश्चन नंबर 67 पे, और ये आपका पॉलिटी में थोड़ा सा एप्लीकेशन रिलेटेड क्वेश्चन है। तो सिंपल है, democracy's superior virtue lies in the fact that it calls into activity a band of the dedicated party workers, उड़ा दो क्योंकि ये कभी भी डेमोक्रेसी का एम नहीं हो सकता है। Superior individual with dynamism vision and, तो अरे भैया तुमको सुपीरियर विजन चाहिए या आपको लोगों में डेमोक्रेसी पहुंचानी है, आप लोग अथॉरिटी थोड़ी चाहते हो। Uh, the method for strengthening the executive leadership, again no, answer इसका सिर्फ एक ही बनेगा, वो है आपका ए, कि ये जो है वो एक इंडिविजुअल के इंटेलिजेंस एंड कैरेक्टर जो है उसको you know थोड़ा सा एनहांस करने के लिए काम करेगा, या it creates activity into individuals intelligence. तो यही आपका डेमोक्रेसी का सुपीरियर वर्च्यू है। आता है यूपीआई पे। यूपीआई सबको पता था, इसमें हार्डली कोई बंदा होगा जिसने आंसर जो है इसका गलत किया होगा। यूपीआई सिंपल था, आपके mobile wallet will not be necessary for online payment now, ये आपका इसका मेन एम था। बाकी देखो आप खुद ही पढ़ो, यूपीआई के वजह से एफडीआई इनफ्लो ड्रास्टिकली इंक्रीज हो जाएगा, कैसे? गलत।
Direct transfer of subsidies to the poor people will become very effective. यहां से यूपीआई का क्या लेना देना है, इसका और यूपीआई का क्या लेना देना है, वो तो आपका बैंक से रिलेटेड है, तो ये भी आपका गया। उसके बाद में आपका आता है डिजिटल करेंसी विल टोटली, भैया बहुत एक्सट्रीम हो गया, इसको पहले ही उड़ा दिया, आंसर आपका सिर्फ एक आएगा, वो है ए। ओके, फिर अगेन थोड़ा बहुत भी अगर आपको साइंस पढ़ते हो, जिसने भी आपको साइंस पढ़ाया हुआ है उसने आपको सिखाया होगा event horizon, singularity, string theory, standard model physics, ये सब किसके लिए है, ये सब है आपके observation and understanding of the universe. उस टाइम पे ये सब चीजें काफी ज्यादा चर्चा में चल रही थी। कहीं पे भी आपका सोलर या लूनार एक्लिप्स नहीं है, प्लेसिंग सैटेलाइट भी नहीं आता है। अब इन लोग जो है यहाँ पे इससे कंफ्यूज हो सकते हैं, बट फिर भी अंडरस्टैंडिंग द यूनिवर्स आपका ज्यादा राइट आंसर इसमें होने वाला है। आते हैं क्वेश्चन नंबर 70 पे। क्वेश्चन नंबर 70 आपका जीनोम सीक्वेंसेस से रिलेटेड क्वेश्चन है। ओके, तो जीनोम सीक्वेंसिंग का इमीडिएट फ्यूचर क्या होगा, बेसिकली इसके बारे में इन लोग जो है क्वेश्चन पूछ रहे हैं। तो genome sequencing can be used to identify genetic markers for disease resistance and drought tolerance in the various crop plant. Yes, क्यों नहीं कर सकते हो? This technique helps in reducing the time required to develop the new varieties of crop plant. Maybe हो सकता है। It can be used to decipher the host pathogen relationship in the crops. Answer is yes. तीनों भी हो सकता है। एंड साइंस एंड टेक्नोलॉजी का जो मेरा रूल है कि majority of the time answer क्या होगा आपका 1 2 3, that is all. Okay, आते हैं क्वेश्चन नंबर 71 पे। क्वेश्चन नंबर 71 जो है उसमें आपसे पूछा है the main advantage of the parliamentary form of government is that. तो गाइज इसका आंसर जो है बहुत सारे लोगों ने ऐसा सोचा था कि it provides the, uh, you know, आपका सॉरी इधर आपका पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट का पूछा हुआ है। ये तो इजी क्वेश्चन है, इसका सिंपल है, the executive remains responsible to the legislature, यही आपका एम है। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। ओके, एक थोड़ा सा डिफिकल्ट क्वेश्चन आगे आएगा, मैं आपसे उस बारे में बात करूंगा। क्वेश्चन नंबर 72 है जिसमें आपसे पूछा है कि राइट्स और ड्यूटीज के बीच में रिलेशन क्या है करके। ओके, तो अगेन आपको गांधी जी के बारे में थोड़ा बहुत पता होगा। तो गांधी जी क्या बोलते हैं कि जो आपके राइट्स जो है they come in the embryonic sense of the duties, मतलब उसके गर्भ में ही आपके जो हक है वो आपके ड्यूटीज के गर्भ में ही पैदा होते हैं। इसका मतलब क्या होगा कि rights are correlative with the duties, right answer इसका यही आएगा। Duties not rights are important for the stability of the state, गलत। उसके बाद में rights not duties are important for the advancement of the personality, ये भी गलत है। Rights are personal and hence independent of the society and duties, ये भी गलत है। राइट आंसर आएगा आपका ए। आते हैं क्वेश्चन नंबर 73 पे। पॉलिटी में से भर भर के यूपीएससी ने इस साल में क्वेश्चन पूछे हैं, तो जो जिन जिन लोगों ने एनसीईआरटी पॉलिटी की बहुत अच्छे से करके रखे थे उनका यहाँ पे काफी फायदा हुआ, and no doubt political science वालों का भी बहुत फायदा हुआ था। तो the, the mind of the makers of the constitution of India, <coughs> the mind of the uh, makers of the constitution of India is reflected in which of the following? <coughs> तो आप सबको पता है ये बहुत अच्छे से दिया हुआ है, इसका राइट आंसर जो है वो है ए, कि इनका माइंड। बहुत सारे लोग बोलेंगे डीपीएसपीज में है, बट डीपीएसपीज नहीं है। इनफैक्ट अगर आप लक्ष्मीकांत अच्छे से पढ़ो तो लक्ष्मीकांत ने बहुत अच्छे से बताया हुआ है कि जब आपका इश्यू चल रहा था कि preamble, whether preamble is part of Indian constitution और not, whether it can be amended और नॉट, उसी वाले पार्ट में अच्छे से दिया हुआ है कि the mind of the makers, ये सुप्रीम कोर्ट का खुद का जजमेंट है। <coughs> सुप्रीम कोर्ट का खुद का जजमेंट है कि mind of the makers of the constitution of India is reflected in आपके प्रीएम्बल में। ओके, आते हैं क्वेश्चन नंबर 74 पे। क्वेश्चन नंबर 74 पूरा का पूरा एप्लीकेशन रिलेटेड क्वेश्चन है। इसका मतलब क्या है, आपको इंडियन मैप बहुत अच्छे से पूरा का पूरा पता होना चाहिए, कितने स्टेट है, कौन कौन से स्टेट की कौन कौन सी बाउंड्री है। इतना तो यार आप लोगों से यूपीएससी एक्सपेक्ट कर ही सकती है। आप यूनियन पब्लिक सर्विस की एग्जाम दे रहे हो, इतना तो पता होना ही चाहिए आपको। तो एक्चुअली इसका राइट आंसर जो है वो 7 है। तो अगर आप कोहिमा से कोट्टायम तक अगर आने की बात करो तो पहले तो आपको पता होना चाहिए कि कोहिमा से कोट्टायम मतलब कोट्टायम कौन से यहाँ पे आता है। कोहिमा नो डाउट आपको पता है नागालैंड की राजधानी है, तो वहां से तो हो जाएगा, बट कोट्टायम पता होना चाहिए आपका कहाँ आता है, केरला में आता है। अब केरला से आ रहे हो तो आपको स्टेट पता होना चाहिए। तो नागालैंड से आप लोग पहले आओगे असम में, असम से आपको एक स्टेट लगेगा वेस्ट बंगाल, वेस्ट बंगाल के बाद में आपको आपके पास में ऑप्शन है शॉर्टेस्ट पाथ के लिए, वो होगा उड़ीसा। बिकॉज अगर आप यहाँ से अगर आप लोग जो है वो झारखंड वगैरह से अगर आने लग गए और फिर छत्तीसगढ़ से आने लग गए तो आपके दो स्टेट एक्स्ट्रा बढ़ जाएंगे। और आपको यहाँ पे क्वेश्चन में क्या बोला हुआ है कि मिनिमम आपको कौन से नंबर ऑफ स्टेट जो है वो क्रॉस करने पड़ेंगे। तो उसमें आप उड़ीसा से आओगे, उड़ीसा से आप लोग आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश से तमिलनाडु आना पड़ेगा या फिर आपको कर्नाटक आना पड़ेगा, और उसके बाद में फाइनली आप लोग आओगे कोट्टायम। ओके, तो आते हैं टोटल आपका आंसर 7। तो आप लोग देख सकते हो कितना एप्लीकेशन ओरिएंटेड यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा है। आते हैं क्वेश्चन नंबर 75 पे। अगेन बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है, इसका आंसर है ऑल ऑफ द अबव कि आपके parliament of India exercises control over the council of minister मतलब एग्जीक्यूटिव पे, adjournment motion, question hour, supplementary question, इन सब से करता है। तो इसका आंसर होगा आपका डी। आते हैं क्वेश्चन नंबर 76 पे, जिसमें अगेन आपका पार्लियामेंट ऑफ इंडिया से रिलेटेड क्वेश्चन है। तो गाइज मुझे उस टाइम पे पता था कि एक 2015 में वगैरह आपका एक प्राइवेट मेंबर्स का बिल जो है वो एक्चुअली पास हो गया था। तो आपको पता होगा लोकसभा में जब ये गवर्नमेंट आई थी तो लोकसभा में तो इनको मेजोरिटी थी बट राज्यसभा में नहीं थी। तो राज्यसभा में बहुत सारे प्राइवेट मेंबर्स के बिल जो है वो पास करवा दिए गए थे, जिसमें से वन ऑफ द बिल था आपका ट्रांसजेंडर का, और दूसरा एक और बिल 2016 में ही आपका ऐसा ही पास हो गया था। इसलिए यूपीएससी ने जानबूझ के आपसे पूछा कि a private members bill is bill presented by the member of parliament who is not elected, who is not elected नहीं, who is not the member of the government. तो फर्स्ट आपका गया। Recently a private members bill has been passed in the parliament for the first time. Answer is no, ये आपका मल्टीपल टाइम जो है वो हो चुका था। राइट आंसर इसका था D, that is neither 1 और 2। तो आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हो, out of 14 private members bill enacted so far since commencement of the parliament in 1952। मतलब आप देख रहे हो यहाँ पे क्लियरली इंडियन एक्सप्रेस ने अच्छे से लिख के दिया आपको, 14 बिल जो है वो पास हो चुके हैं। ओके, और इन बिल का इन लोगों ने लिस्टिंग विस्टिंग भी दिया हुआ है कि कौन-कौन से ऐसे बिल थे। बट इसके अलावा, इसके अलावा जुलाई 22 2016 में a private members rarely get disrupted as it did, क्योंकि प्राइवेट मेंबर का आपका special status for the Andhra Pradesh के लिए वहां पे झगड़ा चल रहा था, तो वो आपका हो गया था। एंड 2015 में ऐसा ही ट्रांसजेंडर का बिल जो है वो पूरा का पूरा राज्यसभा में पास हो गया था। तो इसलिए यूपीएससी ने इस पे क्वेश्चन जो है आपका पूछा हुआ था। आता है क्वेश्चन नंबर 77 पे। इसमें भी लोगों ने दे मारामारी जो की है पूछो ही मत। कुछ बोलता है कि भैया आपके मतलब main issue is the third पे ही था, तो आपको कंपेयर करने बोला हुआ है ऋग्वैदिक आर्यंस को। ओके, ऋग्वैदिक आपके जो आर्यंस थे एंड दूसरा आपके जो पूछे थे वो है इंडस वैली पीपल के बारे में। तो इंडस वैली पीपल और इनका कंपैरिजन किया तो Rigvedic Aryans use the coat of mail helmet in the warfare, whereas the people of the Indus Valley civilization did not leave any evidence of using them. Rigvedic Aryan knew gold, silver and copper, whereas Indian valley people did not know it. Okay, तो भैया यहाँ पे आपका गलत हो गया, क्योंकि आपने अच्छे से अगर एनसीईआरटी पढ़ी है आपको पता होगा इनको गोल्ड सिल्वर वगैरह के बारे में इंफॉर्मेशन थी ही। 2 अगर आपने उड़ा दिया आपके पास में बचता है 1 ओनली या फिर 1 एंड 3 ओनली। अब इसमें लोगों की मारामारी हुई कि Rigvedic Aryans had domesticated the horse whereas there is no evidence of Indus Valley people having the, having aware of this animal. तो यहाँ पे लोग बोले कि देखो यहाँ पे ए एल बैशम आपका ये बोल रहा है, आपका वो वाली बुक आपकी वो बोल रही है, आपकी उपिंदर सिंह कुछ और बोल रही है, बहुत मारामारी हुई। लेकिन यूपीएससी बोली मैं तो भैया जो तमिलनाडु बोर्ड आपकी बोल रही है उसी पे जाने वाली हूँ। तमिलनाडु बोर्ड ने यहाँ पे क्या लिखा हुआ है कि the use of horse is not yet firmly established, और ये आपके तमिलनाडु बोर्ड में क्लियरली दिया हुआ है। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ऑर्नामेंट जिसमें आपके बैंगल वैंगल जो कुछ है वो गोल्ड वोल्ड के आपके यूज होते थे। तो अगर आपने तमिलनाडु बोर्ड की हिस्ट्री अच्छे से पढ़ के रखी हुई है तो आपका भी आंसर यूपीएससी के आंसर की से मैच करता था, वो था आपका सी। ओके, तो इसका राइट आंसर जो है वो है सी। और यूपीएससी का सिंपल है भैया, माय किंगडम माय रूल। उन्होंने किसी से आप कितना ही कंटेस्ट कर लो, एल बैशम गलत बोल रहा है क्या, ये हो रहा है क्या, वो हो रहा है क्या, फर्क ही नहीं पड़ता है। क्योंकि कुछ लोग बोलते हैं कि जो लेटर इंडस वैली सिविलाइजेशन का जो पीरियड था उसमें आपको हॉर्सेस के एविडेंसेस मिलते हैं, बट यहाँ पे क्लियरली तमिलनाडु बोर्ड ने क्या बोला है कि इसके कोई भी फर्म एविडेंसेस नहीं है, तो आप लोग इसका लोड लेना बंद करो करके। ओके, आता है हम लोग क्वेश्चन नंबर 78 पे। इसमें आपका सिंपल है, रिकॉग्निशन ऑफ प्रायर लर्निंग के स्कीम पे क्वेश्चन पूछा हुआ है। तो ये आपका जो नेशनल स्किल क्वालिफिकेशन फ्रेमवर्क जो था ना, उसी से रिलेटेड ये अगेन एक वो one more question was asked and this was with respect to certifying the skill acquired by construction worker through the traditional channel. तो ये रिकॉग्निशन ऑफ प्रायर लर्निंग, आप डिस्क्रिप्शन भी पढ़ो इसका, Logic भी अगर आप लोग लगाओ, सिर्फ Logic के बेसिस पे भी करो तो भी यही होगा। क्योंकि देखो आप प्रायर लर्निंग किसके रिकॉग्नाइज करने वाले हो, enrolling the person in the universities गया, reserving some skilled jobs to rural and urban poor in some public sector undertaking, इसका कोई लेना देना है क्या? फिर certifying the skill acquired by the trainees under the national skill development programme, again answer is no, because आपका रिकॉग्निशन ऑफ प्रायर लर्निंग जो है वो ए में आपका यूटिलाइज होगा और ये आपका national skill qualification framework as well as प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना के अंडर में बहुत अच्छे से दिया हुआ है। तो आप लोग जो है वो स्किल स्कीम को अच्छे से थोड़ा सा कवर करने की कोशिश कीजिए। आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 79 पे। क्वेश्चन नंबर 79 अगेन थोड़ा सा डिफिकल्ट है। ओके, मैं थोड़ा डिफिकल्ट क्यों बोल रहा हूँ, because आप लोग जो है Nallamala as well as Seshachalam biosphere reserve को निकाल सकते हो, because ये दोनों भी आपके आंध्र प्रदेश साइड में आते हैं। जबकि आपकी यहाँ पे बात हो रही है ईस्टर्न घाट और वेस्टर्न घाट कहाँ पे मिलते हैं। अगर आपने थोड़े से भी एनसीईआरटीज पढ़े हुए हैं तो आपको पता है नीलगिरी हिल्स जो है आपके वहां पे मिलता है। और नीलगिरी हिल्स कहाँ पे आते हैं आपके, तो वो आपके कर्नाटका और तमिलनाडु एंड आपका केरला, इनके जस्ट बॉर्डर पे जो है वो आपका नीलगिरी हिल्स आता है। ओके, तो इसमें अब आपके दो ऑप्शंस बचते हैं, या तो आपका सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व होगा या फिर आपका जो है वो नगर होल नेशनल पार्क होता है। तो अब बहुत क्लोज आपका आंसर जो है वो आ जाता है, 50-50 पे आता है। अगेन आप लोग जो अपने हिसाब से रिस्क उसको ले सकते हो कि आपको क्या लगाना है करके, लेकिन आप लोग ऐसे क्वेश्चंस को पक्का से अटेम्प्ट कीजिए। इसका राइट आंसर जो है वो आपका सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व है। लोग बोल रहे थे यार कुछ भी क्वेश्चन पूछ रहे हैं, बट मुझे बोलना है कि इसमें थोड़ा सा elimination method as well as risk taking capabilities काम आती है। बाय द वे ये न्यूज में भी था because Sathyamangalam forest was declared as the tiger reserve, और इसलिए, इसलिए ये 2016 का जो आपका न्यूज था, जुलाई 2016 का, इसलिए सत्यमंगलम पे क्वेश्चन जो पूछा हुआ था। आते हैं क्वेश्चन नंबर 80 पे। क्वेश्चन नंबर 80 जो है वो सिंपल है, बहुत ही सिंपल है। One of the implication of the equality is simply कि आपके पास में किसी के पास में भी प्रिविलेजेस नहीं होने चाहिए। रेस्ट्रिक्शन, रिस्ट्रेंट का मतलब लिबर्टी बनता है, कंपटीशन मतलब अगेन ये अलाउड नहीं, ये तो गलत चीज है, आइडियोलॉजी भी गलत चीज होगा। एक ही आंसर बचता है वो है आपका प्रिविलेजेस। ओके, सिंपल है। आते हैं क्वेश्चन नंबर 81 पे, और क्वेश्चन नंबर 81 अगर आपको ओके, ये इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन जो है खास करके आपके एनवायरनमेंट के चाहिए, आप लोग अगेन अनअकैडमी पे मेरा लेक्चर अच्छे से फॉलो कर सकते हो, वहां पे स्पेशल क्लासेस जो कि फ्री है, आप लोग वहां से देख सकते हो, मैंने बहुत अच्छे से सिखाया हुआ है। तो यहाँ पे आप लोग ट्रैफिक के बारे में पूछ रहे हैं आपसे, क्योंकि ऐसे आपके जो ऑर्गेनाइजेशंस उस पर क्वेश्चन आता ही आता है। आपका TRAFFIC is bureau under the UNEP, answer is no. ये आपके दो ऑर्गेनाइजेशन से मिलके बना हुआ है। नो डाउट शंकर भगवान ने तो इसको बताया हुआ ही है, लेकिन आपका ये मैंने मेरे स्लाइड्स में भी दिया हुआ है कि W W F and I U C N इन दोनों ने मिलके इसको जो है वो बनाया हुआ है, जो कि है आपका ट्रैफिक, ये आपका एनजीओ है। ओके, तो फर्स्ट आपका जैसे ही गलत होता है। सेकंड है the mission of TRAFFIC is to ensure that the trade in wild wild plant and animal is not a threat to the conservation of nature, answer is yes. तो इसका आंसर ये आपका बनता है। बाकी आप लोग देख सकते हो इवन शंकर आईएएस ने बहुत अच्छे से ट्रैफिक को कवर किया हुआ था। आते हैं क्वेश्चन नंबर 82 पे, जो कि आपका डील करता है आपके यहाँ पे, आपसे पूछ रहा है कि directive principles of state policy by forty second amendment आपका कौन सा ऐड हुआ था। ओके, तो अब देखो फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट जिसको हम लोग मिनी कॉन्स्टिट्यूशन बोलते हैं, एज वेल एज आपको पता होगा कि आपको अमेंडमेंट वगैरह पढ़ना मेंस में कंपलसरी है, तो एनी हाउ इसको तो बहुत ज्यादा ध्यान से रखना कंपलसरी था। तो इसका राइट आंसर जो है वो आपका बनता है B, that is participation of workers in the management of the industries. तो याद रखिएगा गाइस, फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट ने आपके you know, uh, four new DPSP जो है वो ऐड किए थे। कौन कौन से थे? फर्स्ट था to secure the opportunity for healthy development of the children, that is article 39, to promote equal justice, to provide free legal aid to the poor, article 39 A. उसके बाद में आपका to take steps to secure the participation in the worker in the management 43A और 48A, जिसमें आपका एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करने की बात की हुई है। ओके, तो ये है आपका एटी सेकेंड क्वेश्चन। आते हैं एटी थर्ड पे। एटी थर्ड में आपसे पूछा है which of the following statement is correct. Okay, तो सिंपल है, आपसे पूछा है राइट्स क्या होते हैं। तो राइट जो है वो हर एक एनसीईआरटी में अच्छे से दिया हुआ है। Rights are claims of the citizens against the state. Her bar right जो है वो आपको स्टेट के अगेंस्ट में ही मिलेगा, बिकॉज आपके ऊपर एट्रोसिटी कौन करने वाला है, इट इज द स्टेट। वही आपके फंडामेंटल राइट जो वो आपके कर्ब करने वाला है। तो इतना सिंपल है आपके, यू नो, इधर आपने पॉलिटी में पढ़ा ही होगा या फिर आप लोग जो है वो अपनी एनसीईआरटी को अच्छे से कवर कीजिए, उसमें बहुत अच्छे से दिया हुआ है। आते हैं क्वेश्चन नंबर 84 पे। क्वेश्चन नंबर 84 हर बार यूपीएससी इंडेक्सेस पे या फिर रिपोर्ट पे क्वेश्चन पूछता है। इस बार क्वेश्चन पूछा ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स पे, जो कि आपका रिलीज करता है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम। अच्छे से याद रखिएगा। और ये आप लोग देख सकते हो 2020 का रैंकिंग भी यहाँ पे दिया हुआ है। ओके, जिसमें टॉप परफॉर्मर जो है कि यहाँ पे आपका जेंडर गैप बहुत कम है, वो है आइसलैंड, उसके बाद है आपका नॉर्वे, फिनलैंड, स्वीडन, तो ये सब आपके कुछ कंट्रीज हैं। आते हैं क्वेश्चन नंबर 85 पे। क्वेश्चन नंबर 85 आपका देखो, अब यूजुअली लोग जो है इसको इग्नोर करते हैं कि यार ये स्मार्ट हैकेथॉन वगैरह ऑर्गेनाइज हुई थी, ऐसा आपका एक न्यूज था कि IIT NIT student to brainstorm at the HRD smart India hackathon. Okay, तो ये आपका 2016 अक्टूबर का न्यूज था।
यूजुअली ऐसे न्यूज जो हम लोग इग्नोर करते, बोलते हैं यार ये थोड़ी ना क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा, लेकिन यूपीएससी ने उस साल में हद ही कर दी और क्वेश्चन इस बारे में पूछ भी लिया। बट एनीवेज अगर आप थोड़ा देखो भी तो स्मार्ट इंडिया हैकेथॉन जो होगा, हैकेथॉन का मतलब सिंपल है कि आपका कंप्यूटर रिलेटेड कुछ ना कुछ होने वाला है। तो it is centrally sponsored scheme for developing every city, every city of our country into smart city in a decade. अरे भैया ऐसा हो गया तो क्या हो जाएगा, वन उड़ गया, वन उड़ने के बाद में आपके पास में तीन ऑप्शंस बचेंगे। It is an if it is an initiative to identify new digital technology innovation for solving the many problems faced by our country. बहुत ही जनरल स्टेटमेंट है, आप बोल सकते हो यस, टू रहेगा आपका। Three, it is program aimed at making all the financial transaction in our country completely digital in a decade. भैया कुछ ज्यादा ही आप एक्सट्रीम बात कर रहे हो, कंप्लीटली डिजिटल मतलब कैश का यूज ही नहीं होगा, इतने, इतने एडवांस थोड़ी हो गए हम लोग, सीधा आप लोग उड़ा सकते हो, भले ही आपने नहीं भी पढ़ा हो तो भी आप लोग इसको लॉजिकली, तो देखो ऐसा ही होता है कि कभी-कभी आप डर के मारे पूरा का पूरा क्वेश्चन छोड़ देते हो, लेकिन यहाँ पे डरना नहीं है, आप लोग लॉजिक से अगर करो एकदम इजीली आपका आंसर जो निकलता है। आते हैं क्वेश्चन नंबर हम लोग 86 पे। क्वेश्चन नंबर 86 आपका मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी से रिलेटेड है और उसी टाइम पे आपकी मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी जो बनी हुई थी। Okay, centre notifies amended RBI act usher in the NPC. तो एनपीसी आपका अगेन 2016 का न्यूज में ही था, तो इस पे क्वेश्चन एक्सपेक्टेड था, हर एक करंट अफेयर्स की मैगजीन ने उसको कवर किया हुआ था। तो एनपीसी का सिंपल था, आपके इसके कितने मेंबर्स होते हैं, 12 मेंबर्स है क्या? आंसर इज नो, यहाँ पे आपके होते हैं सिर्फ 6 members. It functions under the chairmanship of union finance minister, answer is no, आपका जो आरबीआई का जो गवर्नर है उसी के लिए काम करता है। ये मॉनेटरी पॉलिसी किस लिए है? टू सेट द बेंचमार्क, जो आपके रेपो रेट है, रिवर्स रेपो रेट है, इन सबको सेट करने के लिए। तो अभी तक क्या होता था आपका, एक्चुअली आरबीआई का गवर्नर जो वो अकेला डिसाइड करता था, तो इन लोग बोलते थे यार ऐसा थोड़ी चलता है, गवर्नमेंट बोल रही थी कि जितना हो सके उतनी ईजी पॉलिसी आप यूज करो, लेकिन इन लोग जो है आरबीआई जो है वो एकदम स्ट्रिक्ट पॉलिसी थोड़ी सी यूज कर रहे थे, जानबूझ के रिवर्स रेपो, रेपो जो है वो इन लोग ऊपर ही रख रहे थे, नीचे नहीं रख रहे थे, और इन लोग बोल रहे थे कि करो करो करो। तो फाइनली इन्होंने एक्ट अमेंड वगैरह किया और बाद में एनपीसी का ये आपका कर दिया, जिसका राइट आंसर आपका बनता है वन ओनली। ओके, तो इसका करेक्ट आंसर वन ओनली है। आता है क्वेश्चन नंबर 87 पे, जो आपका मणिपुरी संकीर्तन से रिलेटेड है। या तो आपको नितिन सिंघानिया अच्छे से करनी होगी या फिर आपको नीरव सर के आर्ट एंड कल्चर के लेक्चर्स अच्छे से करने होंगे, दोनों में से एक कुछ तो अच्छे से करना ही होगा आपको। अदरवाइज एक और ऑप्शन मैं आज आपको लोगों के लिए लेके आया हूं, वो है आपका सीसीआरटी का वेबसाइट। ओके, तो centre for cultural resources and training, इसके वेबसाइट पे सारे के सारे आपके ऐसे डांसेस हो गए, जैसे भरतनाट्यम वगैरह हो गया, या म्यूजिक हो गया, थिएटर फॉर्म, पपेट फॉर्म, ये सब बहुत अच्छे से कवर किया हुआ है। और इसी में से इनफैक्ट नितिन सिंघानिया बहुत सारी चीजें जो वो ली भी है, जिसमें एक्चुअली यहाँ पे संकीर्तन वगैरह के बारे में बताया हुआ था कि ये आपका राधा कृष्ण से जुड़ा हुआ है, इतना तो बेसिक आइडिया आपको था ही। ओके, तो it is perform to narrate the life and deeds of the Lord Krishna. तो तीन को तो पकड़ के रखना भी है, तीन जो है उसको कहीं नहीं छोड़ने वाले हैं। उसके बाद में With reference to the Manipuri Sankirtan, consider the following statement. It is song and it is a song and dance performance. Answer is yes. Kimballs are only. तो अगेन थोड़ा सा ओनली जैसे ही आ गया, आपने टू को एलिमिनेट कर दिया। टू को एलिमिनेट करते ही आपके पास में बचता है या तो वन एंड थ्री या फिर वन ओनली। तो आप लोग अगेन पता है आपको कि लॉर्ड कृष्णा के लिए ही करते हैं, आप लोग जो है वो राइट आंसर लगाते हो बी। तो देखो नो डाउट सीसीईआरटी अगर पढ़ा होता तो आपको हेल्प करता ही है, लेकिन तो देखो यहाँ पे दोनों भी आपको जो है वो बहुत ज्यादा जरूरी है। अगर आप सिर्फ और सिर्फ you know, अ, इसके बेसिस पे हो, अ, एलिमिनेशन मेथड पे, तो भी आप लोग जो है वो ओनली तक पहुँच पाते हो। ओनली को हटाया तो भी आप कहाँ तक पहुँच पाओगे, आप लोगों को दो, दो ऑप्शन पे लेके आओगे। लेकिन इसको श्योरिटी में कन्वर्ट करना है तो थोड़ा तो भी आपको ऐसे सीसीईआरटी या नितिन सिंघानिया पढ़ना होगा, जिससे आप लोग इसको हंड्रेड परसेंट में कन्वर्ट कर सको, तब आपका आंसर जो है वो बी लगता है। तो इसलिए गाइस प्लीज बेसिक भी कवर करो एंड नो डाउट ये थोड़े से ट्रिक्स एंड Logic जो है इसको भी आप लोग फॉलो करते रहो। आते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठासी पे। क्वेश्चन नंबर अट्ठासी, अगर कोई गलत करता है तो मैं उसको बोलूँगा डूब मरो, ओके, क्योंकि इतना तो आपको पता ही होना चाहिए कि लॉर्ड कॉर्नवालिस जो है उसने क्या शुरू किया था, उसने किया था आपका परमानेंट सेटलमेंट। वन को हटाते ही आपके पास एक ही ऑप्शन बचेगा, वो है टू एंड थ्री। दिमाग भी लगाने की जरूरत नहीं है यहाँ पे। अगेन आपके छोटे-छोटे एनसीईआरटीज में दिया हुआ है, आपके स्पेक्ट्रम ने कवर किया हुआ है, आपकी तमिलनाडु बोर्ड ने कवर किया है, सबने कवर किया है। अगर आपका ये कच्चा है तो अगेन रिकमेंडेड है नीरव सर से हिस्ट्री के लेसन्स आप लोग ले लीजिए। आते हैं क्वेश्चन नंबर 89 पे। क्वेश्चन नंबर 89 है आपका जो कि डील करता है आपका advantages and disadvantages of the bio remediation techniques पे। तो एक तो थोड़ा सा आपको पता होगा कि बायो रिमेडिएशन टेक्निक है, थोड़ा सा साइंस का एप्लीकेशन है, मतलब आप लोग कहीं ना कहीं ऑल की तरफ जाओगे, लेकिन थोड़ा सावधान। मैंने बोला है ऑल होना चाहिए बट सावधान होके। It is technique for cleaning up pollution by enhancing the same biodegradation process that occurs in the nature. Answer is yes. Any containment with heavy metals such as cadmium and lead can be readily and completely treated by bioremediation using the microorganism. भैया एक तो heavy metal है, उसमें भी तुम completely चाहते हो, मैं तो बोल रहा हूँ ऐसा तो कोई नहीं होने वाला है। टू को मैंने उड़ा दिया, आपके पास में बचेगा वन ओनली या फिर one and three only. Genetic engineering can be used to create microorganisms specifically designed for bioremediation. Why not? Answer इसका आएगा वो है आपका C, that is one and three. और ये बायोरिमेडिएशन के बारे में अगर आपको नहीं पता है, इसका मतलब आप कहीं ना कहीं शंकर भगवान की पूजा अच्छे से नहीं कर रहे हो। क्लियरली यहाँ पे दिया हुआ है बायोरिमेडिएशन कैसे होता है, एक्स सीतु क्या है, इन सीतु कैसे होता है। तो गाइज अगेन शंकर भगवान की अच्छे से पूजा करो, इतना ही मेरा बोलना है। तो शंकर आईएएस की जो आपकी नॉर्मल एनवायरनमेंट की बुक है उसको अच्छे से पढ़ लो। आते हैं क्वेश्चन नंबर 90 पे। क्वेश्चन नंबर 90 आपका ट्रेड डिस्प्यूट एक्ट ऑफ 1929 से रिलेटेड है। अब ये क्वेश्चन कहाँ से पूछ लिया? ये क्वेश्चन आपके स्पेक्ट्रम में देखा है, तो स्पेक्ट्रम अच्छे से नहीं किया तो पछताओगे, सिंपल सी बात है। उसमें एकदम क्लियरली यहाँ पे दिया हुआ है कि ट्रेड डिस्प्यूट एक्ट कैसे आया, आपका ट्रेड यूनियन एक्ट कैसे आया 1926 में, फिर लेट ट्वेंटीज में क्या हुआ आपके, फिर उसके बाद में मेरठ कंस्पिरेसी क्या हुई। तो थोड़ा सा आपका ये 588 पेज नंबर पे बहुत अच्छे से इसको कवर किया हुआ है। प्लीज स्पेक्ट्रम को अच्छे से कवर करो। Trade Dispute Act of 1929 provided a system of tribunals and ban on the strike. तो ये आंसर इसका करेक्ट है। ओके, आते हैं क्वेश्चन नंबर 91 के ऊपर। क्वेश्चन नंबर 91 है आपका local self government can be best explained by, भैया डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन। अगर आपको ये सब नहीं आता है, नीरवदा चैनल पर जाके मेरे पॉलिटी के लेक्चर्स देख लीजिए, आपको समझ में आ जाएगा। डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन ही इसका मेन पर्पस हुआ करता है। एनसीईआरटीज में दिया है, पॉलिटी में दिया है, लक्ष्मीकांत में दिया है, सब जगह ये वाला स्टेटमेंट जो दिया हुआ है। 92 क्वेश्चन आपका पूछा है कि with reference to the constitution of India directive principles of state policy constitute limitations किसके ऊपर, आपके डीपीएसपीज किसके ऊपर लिमिटेशंस लगाते हैं, आपको पता होना चाहिए। DPSPs are not enforceable and when they are not enforceable it means neither legislative function nor executive function. Answer आएगा आपका neither, that is neither one और टू। ओके, अगेन ये आपके पॉलिटी में अच्छे से कवर्ड है। आते हैं क्वेश्चन नंबर 93 पे। 93 अगेन ये थोड़ा सा इंडिया ईयू रिलेशन में क्लियरली उस टाइम के न्यूज़पेपर्स ने वगैरह इसको जो है वो कवर किया हुआ था। तो आप देख सकते हो कि India EU to discuss the sensitive bilateral issues, और वन ऑफ द आपका जो एक कैंपेन था डिजिटल इंडिया वो हमारे इंडिया का था, और ऐसा ही डिजिटल सिंगल मार्केट इनका ईयू का आपका हुआ करता था। अगर मिस हो गया है, आपको नहीं पता था इसके बारे में, मैं आपको सीधा रिकमेंड करूँगा इसको डी टाइप के क्वेश्चन में डाल के पूरा छोड़ दो, अटेम्प्ट मत करो। मैंने भी उस टाइम पे नहीं किया, ओके, बिकॉज मेरे को नहीं आ रहा था उस टाइम पे, तो अटेम्प्ट हर एक क्वेश्चन करना कंपलसरी नहीं है, तो इसको छोड़ सकते थे आप, बट इसका राइट आंसर जो है वो है ईयू। ओके, आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 94 पे, और क्वेश्चन नंबर 94 ऐसा बोलते हैं लोग कि आप लोग किटकैट खाया करो तो आपको पता चलेगा, जिसमें किटकैट में ऑलरेडी दिया हुआ है कि चांदीपुर जो है उड़ीसा का, तो ये बीच जो है तो इधर the sea disappears every day by as much as 5 kilometre during the low tide. तो ये बोल रहे थे लोग उस टाइम पे बहुत मजाक उड़ा रहे थे कि यार आप लोगों को अगर ये चांदीपुर वगैरह के बारे में नहीं पता है तो आप लोगों ने किटकैट वगैरह खाना चाहिए। ओके, तो इसका राइट आंसर एक्चुअली, अ, चांदीपुर है। कुछ लोगों का ऐसा भी बोलना था कि भैया भावनगर भी है, बिकॉज भावनगर में भी ऐसा ऑब्जर्व, ऑब्जर्व कर सकते हो आप लोग। मतलब क्या, you will find that the sea water recedes from a shore line to a few kilometers and comes back to the shore twice a day, and you can actually walk on the sea floor when the water recedes. This unique phenomenon is seen at Chandipur is the right answer. कुछ लोग बोले भावनगर पे भी होता है, बट भावनगर यहाँ पे आंसर यूपीएससी ने नहीं दिया हुआ है। ओके, आते हैं क्वेश्चन नंबर 95 पे, और 95 क्यों आया था? बिकॉज उसी टाइम पे आपका बेनामी प्रॉपर्टी ट्रांजैक्शन एक्ट जो है उसको इन्होंने रिफॉर्म किया हुआ था। ओके, तो 2016 का एक्ट आया था। मैंने आपको बोला है यूपीएससी एक्ट पे क्वेश्चन पूछता है, कभी भी यूपीएससी ने आज तक बिल पे क्वेश्चन जो वो नहीं पूछा है। तो प्लीज जितने भी एक्ट अब तक अमेंड हो चुके हैं उनको अच्छे से प्लीज कर लीजिए, जिसमें इन लोगों ने पूरा बताया हुआ है कि भैया किस किस को जो है वो बेनामी ट्रांजेक्शन के अंडर में कंसिडर वगैरह किया जाएगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हो, with reference to the prohibition of benami property transaction act 1988, आपका a property transaction is not treated as benami if the owner of the property is not aware of the transaction. यही तो भैया उसी को तो बेनामी बोलोगे, तो ये आपका गया। Properties held benami are liable for the confiscation. Answer is yes. The act provides for three authorities for investigation but does not provide for appellate mechanism. Logically भी सोचो तो आपको पता होगा यार, अपील नहीं कर सकते हो तो फिर क्या मतलब आपका नेचुरल जस्टिस जो है वो वायलेट होता है, तो आप अपील तो करोगे ही। तो अगेन अपने लॉजिक को कहीं नहीं छोड़ना है, लॉजिक को अगर आप अप्लाई करो आप लोग 3 को उड़ा सकते हो, आपके पास में आंसर आएगा वो होगा 2 ओनली। ओके, आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 96 पे, और क्वेश्चन नंबर 96 है आपका, due to some reason if there is a huge fall in the population of the species of butterflies, what would be the likely consequences? Again ये आपका साइंस का बुक जो है वो थोड़ा बहुत आपका कवर करता है, बट एज इट एज सच आपको थोड़ा सा लॉजिक लगा के ही करना होगा। आपको पता है बटरफ्लाईज वगैरह हो गए, हनी बीज वगैरह हो गए, ये सब आपका पॉलिनेशन में काफी ज्यादा हेल्प करते हैं। There would be drastic increase in the fungal infection, तो भैया यहाँ पे ड्रास्टिक वर्ड आ रहा है और ये इसका कोई रिलेशन नहीं है। आप 2 को उड़ा दो, 2 को उड़ाते ही आपके पास में बचेंगे या तो 1 एंड 3 या फिर 1 only. It could lead to fall of the population of some species of the wasp, spider वगैरह। तो आंसर इज यस। आप लोग यहाँ पे एज सच आप लोग साइंस में 1 2 3 लगाते हो, बट यहाँ पे ड्रास्टिक वर्ड आने की वजह से मैंने आपको बोला है ऑल ऑप्शन यूजुअली होता है, बट उसमें अगर कोई एक्सट्रीम स्टेटमेंट वगैरह आ जाए उसको उड़ा दो। इसके लिए राइट आंसर आएगा आपका 1 एंड 3 ओनली। ओके, आते हैं क्वेश्चन नंबर 97 पे। क्वेश्चन नंबर 97 आपसे पूछ रहा है कि आपका अलगी बेस्ड बायोफ्यूल का प्रोडक्शन करने पे इंडिया के ऊपर कौन-कौन से लिमिटेशंस है। तो आपको पता है अलगी को यूज करके हम लोग जो है बायोफ्यूल वगैरह बना सकते हैं, तो इनका लेकिन ये इसके लिए आपके कुछ लिमिटेशंस होंगे। अब आपको पता है नहीं पता है फिर भी ऑप्शंस पढ़िए, देखो आपको आंसर मिलेगा। Production of algae based biofuel is possible in sea only and not on the continent. ये क्या लॉजिक है?
सी में हो सकता है, कॉन्टिनेंट पे क्यों नहीं हो सकता है? कॉन्टिनेंट पे भी तो आप लोग जो है वो सी वाली जो सिचुएशन है उसको आप लोग ले सकते हो। अलगीज तो चाहिए, अलगीज को थोड़ी ना बहुत ज्यादा जगह लगती है, तो इनको जो है आप लोग हटा सकते हो। वन को जैसे ही हटाया आप लोग बचे हो अब टू एंड थ्री ओनली पे। ओके, तो अगेन मैं बोला इलॉजिकल या फिर एक्सट्रीम को हटाओ। हर बार आपका all of the above answer नहीं होता है। All of the above usually आप डिफॉल्ट पकड़ सकते हो, बट उसको एलिमिनेट करने की कोशिश करो। Setting up of engineering the algae based biofuel production requires high level of the expertise as well as technologies. Answer is yes. Economically viable production necessitates the setting up of algae large scale facilities which may raise ecological and social concern. तो यहाँ पे भी आप लोग बोल सकते हो कि हाँ हो सकता है करके। तो राइट आंसर आपका आएगा वो है two and three only, because three तो आपका एनी हाउ ऑटोमेटिकली यहाँ पे करेक्ट है ही। ओके, आप लोग देख सकते हो यहाँ पे दोनों ऑप्शन में टू को आपको सिर्फ सही करना था, वो आपका हो गया। आते हैं क्वेश्चन नंबर 98 पे, और उस टाइम पे एक government scheme national nutrition mission जो है उसको लॉन्च किया हुआ था, तो उस पर यूपीएससी ने फिर क्वेश्चन पूछ लिया। इसका राइट आंसर था वन एंड टू ओनली। लोग बोल रहे थे कि ये भी होगा, पोल्ट्री एग वगैरह क्यों नहीं होगा न्यूट्रिशन में, लेकिन ये सब पे लॉजिक नहीं आया। और राइट आंसर है it is to create the awareness relating to malnutrition, yes. It is to reduce the incidence of anaemia among the children and adults and girls, answer is again yes. To promote the consumption of millet वगैरह ऐसा कुछ नहीं है। अनपॉलिश्ड राइस का वगैरह क्यों आप लोग प्रमोट करोगे, या पोल्ट्री एग्स जो वेजिटेरियन है उनको क्यों खिलाओगे, तो इसके लिए आपका आंसर बचता है वन एंड टू ओनली। बाकी अब ये वाला प्रोग्राम जो है इसको कन्वर्ट कर दिया है पोषण अभियान में, जो आपका 2018 से इंप्लीमेंट हो रहा है। मैंने ऑलरेडी हमारे करंट अफेयर्स के बैच को सिखाया हुआ है, आप लोग प्लीज वो स्लाइड जो है वो कवर कर लेना अच्छे से। और एक चीज याद रखना, ये नेशनल न्यूट्रिशन मिशन या पोषण अभियान जो है वो ministry of women and child development के अंडर में आता है। आता है सेकंड लास्ट क्वेश्चन 99 पे। तो अब <clears throat> इस पे जो है आपसे यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा है, फैक्ट्रीज एक्ट 1881 जो है उसको पास किया था with few wages industrial worker, तो इसकी हिस्ट्री आपको पता होनी चाहिए। अगेन पॉलिटिकल साइंस में यूजुअली हम लोग ट्रेड यूनियन वगैरह के बारे में पढ़ते हैं तो हमको थोड़ा सा पता होता है, इसलिए ये वाला आंसर जो है मेरा करेक्ट हुआ और इसका टू ओनली मुझे आंसर पता था। ओके, तो ये जो है the factories act of 1881 was passed with the view of fix the wages of the industrial workers and to allow the workers to form the trade union. तो सोचो अभी ट्रेड आपका जो ट्रेड एक्ट वगैरह आपका पहले जो बना हुआ था 1929 का, उसमें अगर आपका ट्रेड यूनियन नहीं बनाने दिया तो यहाँ कहाँ दे देंगे, तो ये आपका गया। ओके, ये एक्चुअली क्यों किया गया था, बिकॉज मैं आपको अब इसकी हिस्ट्री बताता हूँ। तो लंदन वगैरह जो है या आपके ब्रिटेन जो है उसमें क्या हुआ था, उसमें उस टाइम पे वर्कर्स की मूवमेंट वगैरह चल रही थी। मार्क्स ने बहुत सारा इधर रिवोल्यूशन वगैरह की बात कर ली थी उस पीरियड में 1880s में। ओके, तो उस टाइम पे अब इन लोग बोले, लंदन बोले यार रिफॉर्म तो करना पड़ेगा, तो उन्होंने वहाँ के लेबर, ओके, वहाँ के फैक्ट्रीज वगैरह जो है उनको रिफॉर्म करना शुरू किया, जिसमें उन्होंने वेजेस की बात की, उन्होंने वहाँ पे यू नो अच्छे हाइजीन की बात की, उन्होंने वहाँ पे यूनियन वगैरह की बात की, ये सब वहाँ पे तो कर दिया, लेकिन यहाँ पे नहीं, यहाँ पे नहीं किया हुआ था। इसलिए क्या हो रहा था कि आपका प्रोडक्ट जो वो चीप बन रहा था यहाँ के फैक्ट्रीज में, तो उधर के लोग चिल्लाने लगे। तो इसलिए थोड़ा सा रेगुलेशन लाने के लिए कि भैया उधर के इंडस्ट्रियल वर्कर्स के ऊपर रेगुलेशन लाने के लिए 1881 में फिर एक्ट जो है वो हम लोग फैक्ट्रीज एक्ट लेके आए थे, ताकि इंडियन इंडस्ट्रीज को अनड्यू एडवांटेज ना मिले। ओके, बट ट्रेड यूनियन वगैरह का कोई भी वहां पे आजादी नहीं था। और N M Lokhande was the pioneer of labour movement in India, British India, answer is yes. इसके लिए आपको स्पेक्ट्रम अच्छे से कवर करनी होगी, जिसमें बताया हुआ है कि नारायण मेघाजी लोखंडे, उन्होंने न्यूज़पेपर वगैरह शुरू किया था, एंड नो डाउट उन्होंने ये आपका Bombay mill and mill hand association भी आपका अच्छे से शुरू किया हुआ है। और अगेन तमिलनाडु बोर्ड, ये आप स्पेक्ट्रम में अच्छे से यहाँ से पढ़ सकते हो और तमिलनाडु बोर्ड में आप लोग देख सकते हो, दोनों की जोड़ी मतलब जयवीरू की जोड़ी है। ये देखो आप लोग यहाँ पे first factory act 1881, it is, it was to improve the service condition of the factory workers in India. The act banned the appointment of children below the age of the 7 year. It reduced the working hours of the children. It made compulsory for all the dangerous machine in the factories to be properly fenced वगैरह वगैरह। तो ये ही बस इतने ही रेगुलेशंस लाए थे। ओके, यहाँ पे ये और यहाँ से लोखंडे का आपको मिल जाएगा। तो ऐसे दोनों के थ्रू आपका राइट आंसर जो बन जाता है। आते हैं क्वेश्चन नंबर 100 पे, और क्वेश्चन नंबर 100 जो है वो आपका डील करता है कार्बन डाइऑक्साइड से रिलेटेड। तो इसमें कार्बन सीक्वेस्ट्रेशन पे क्वेश्चन आपसे पूछा हुआ है कि कार्बन सीक्वेस्ट्रेशन कैसे कर सकते हैं। तो गाइज आपको वापस बता दूं, सिर्फ हिस्ट्री ही अपने आप को रिपीट नहीं करती है, इवन एनवायरनमेंट भी आपकी अपने आप को रिपीट करती है। तो environment will also repeat itself. UPSC ने 2012 में सेम क्वेश्चन जो है आपका कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन पे पूछा हुआ था, जिसमें आपसे पूछा था कि कौन-कौन से मेथड से होगा। तो एटलीस्ट आप लोगों का इसका भी राइट आंसर 1 2 3 था, मतलब contour bunding, relay cropping, zero tillage, इन सबसे तो होगा ही होगा। बट अगेन गाइज 2012 का ये होने के बाद में आप लोग पक्का से यू नो शंकर आईएएस में भी पढ़ सकते हो कि कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन कैसे कैसे कर सकते हैं, सिंक कैसे बनाएंगे, क्या टाइप है, ये सब आपका अगेन शंकर आईएएस ने बहुत अच्छे से कवर करके दिया हुआ है। तो प्लीज शंकर आईएएस को अच्छे से पढ़ो और इसका राइट आंसर जो है वो है थ्री डी, दैट इज कि आप लोग कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन कार्बन डाइऑक्साइड का abandoned and uneconomic coal seam में कर सकते हो क्या? Yes. Depleted soil and oil gas reserve में कर सकते हो क्या? Answer is yes. तो अगर कंफ्यूज हुए भी लोग तो ए और डी में उन लोग कंफ्यूज थे। सब टेरिटोरियन डीप सलाइन फॉर्मेशन में कर सकते हो क्या? इसका भी आंसर जो है वो है यस, और इसका करेक्ट आंसर आपका बनता है D. So that was about 2017 का question paper discussion. So guys this is all which I had to give you. तो प्लीज आप लोग जो है Arvind Rajpurohit को फॉलो कीजिए यूट्यूब पर, और उसके बाद में आप लोग जो है वो आई अरविंदा चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिए। गाइज एक बार बता दूं, हमारा H V Desai competitive exam centre जो है उसने हमारे इस साल के 2021 के बैचेस ऑलरेडी लॉन्च कर दिए हैं। दोनों UPSC as well as MPSC, current affairs वगैरह वगैरह सब चीजों के लिए हम लोगों ने लॉन्च किया हुआ है।
जितना जल्दी हो सकता है आप लोग जो है वो एनरोल कर लीजिए अपने आप को। ओके, तो यहाँ पे मैंने ऑलरेडी बता दिया आपको, तो प्लीज इसको अच्छे से ज्वाइन कर लीजिएगा और इसको स्प्रेड भी कीजिएगा। ओके, सो गाइज मिलते हैं अब कुछ दिनों के बाद में। थोड़े से मेरे लेक्चर्स अभी अनअकैडमी पे फ्री, अ, लेक्चर्स आने वाले हैं एग्रीकल्चर के रिलेटेड, तो हमने 3 लेक्चर मान लिए हैं, 3 लेक्चर और आएंगे और उसके बाद में थोड़ा सा अब 2016 का थोड़ा ब्रेक के बाद आएगा, तो आप लोग तब तक बाकी के सारे के सारे लेक्चर्स देख लीजिए। Thank you so much and take care guys.